हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास नाइन्थ के साइंस के चैप्टर नंबर एट को, जिसका नाम है force and laws of motion. तो यहां पर इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? Force के बारे में पढ़ने वाले हैं और साथ में laws of motion के बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो आइए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। NCERT line by line discuss करना शुरू करते हैं। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट, सारे topics को यहां पर हम लोग क्लियर करने वाले हैं। तो यहां पर देखिए, इस चैप्टर के शुरुआत में ही एक प्रकार से आपको यह बता दिया गया है कि देखो पिछले चैप्टर में हमने क्या पढ़ा था, motion के बारे में पढ़ा था। वहां पर हमने समझा था कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो है स्ट्रेट लाइन में कैसे motion करता है। साथ में ऑब्जेक्ट का पोजीशन के बारे में हमने पढ़ा था कि भाई जब टाइम के साथ पोजीशन चेंज हो तब हम उसको motion बोलते हैं, किसी ऑब्जेक्ट का पोजीशन चेंज हो तो। फिर वहां पर वेलोसिटी को भी समझा था और एक्सेलरेशन की भी बात हमने कर ली थी। तो भाई motion के बारे में तरह तरह की बात हमने पिछले चैप्टर में पढ़ लिया है। और साथ में वहां पर एक और चीज हमने देखा था कि भाई motion यूनिफॉर्म होता है, नॉन यूनिफॉर्म होता है, और भी तरीके तरीके की चीजें हमने वहां पर पढ़े थे, ग्राफ वगैरह सब चीजें पढ़ी थी। उतना चीज पढ़ने के बाद भी एक चीज हमने वहां पर नहीं पढ़ा था। क्या नहीं पढ़ा था? हमने वहां पर यह नहीं पढ़ा था कि जो motion होता है वो motion आखिर होता क्यों है, क्यों आखिर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट से चलने लगता है, रेस्ट के कंडीशन में से motion के कंडीशन में आ जाता है, या फिर कोई कार जब चल रहा है फिर वो रुक जाता है, क्यों ऐसा होता है? ये चीज वहां पर हमने नहीं पढ़ा था। क्या नहीं पढ़ा था? Motion का कॉज हमने नहीं पढ़ा था। ये चीज यहां पर इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा इसी से जुड़े हुए और भी क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे कि why does the speed of an object change with time, समय के साथ किसी ऑब्जेक्ट का स्पीड क्यों चेंज होता है, कोई गाड़ी जो चल रही है वो अचानक से तेज गति में क्यों चलने लगती है या फिर कभी वो धीरे क्यों हो जाती है, ये समझेंगे। इसके साथ ही क्या सभी मोशंस को कॉज चाहिए होता है, मतलब कि कुछ ना कुछ कारण होता है जिसकी वजह से सारे ऑब्जेक्ट motion करते हैं, या फिर आगे क्वेश्चन और भी बन सकते हैं कि what is the nature of this cause, यानी motion करवाने का जो कारण है उसका नेचर क्या है। समझ गए? अब यहां पर कारण कारण बार बार बोल रहा हूं तो सिंपली समझिए कि force की बात हो रही है कि भाई force एक प्रकार से कॉज है motion का, कि भाई हम लोग force लगाते हैं तभी कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट के कंडीशन में से motion के कंडीशन में आ जाता है। हम force लगाते हैं तभी कोई चलती हुई गाड़ी अचानक से रुक जाती है। हम force लगाते हैं तभी किसी ऑब्जेक्ट का स्पीड चेंज हो जाता है। हम force लगाते हैं तो कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट के कंडीशन में आ जाता है। तो वो जो कॉज की बार बार बात कर रहा है कि motion का जो कॉज होता है वो क्या है? Force है। Force की यहां पर सिंपली बात हो रही है।
तो यहां पर यही सारे क्वेश्चंस के आपको आंसर मिलने वाले हैं, इसी के सारे इसी तरीके की बातें यहां पर आपको समझनी है। अब देखिए force के बारे में यहां पर ज्यादा डिटेल में आपसे डिस्कशन नहीं किया गया है इस चैप्टर में। क्यों? क्योंकि force के बारे में आप पीछे के क्लासेस में बहुत अच्छी तरीके से पढ़ चुके हैं, force को बहुत अच्छे से आपने क्लियर किया हुआ है, इसलिए यहां पर एक तरीके से सिंपली आपको यह समझाया जा रहा है कि जो motion होता है वो किसकी वजह से होता है, force की वजह से होता है। कुछ बेसिक पॉइंट्स यहां पर हम लोग समझेंगे, तो आइए उसको समझते हैं। अब यहां पर कहता है कि देखिए बहुत सेंचुरीज तक, सैकड़ों सालों तक जो यहां पर हमारे दुनिया में साइंटिस्ट थे, फिलोसफर्स थे, वो motion के बारे में सोच रहे थे कि भाई motion जो होता है वो क्यों होता है, कोई भी वस्तु अगर वो चलती है तो वो रुक क्यों जाती है, या फिर कोई भी वस्तु जो है उसका गति कैसे बदलता है, क्यों बदलता है, स्पीड कैसे बदलता है, क्यों बदलता है, ये चीज के बारे में सोच रहे थे। तो ऐसा नहीं है कि हम लोग पहला पहला आए हैं दुनिया में जिसको कि motion के बारे में सोचने का समय मिला है, पढ़ने का समय मिला है। जी नहीं, हमसे हजारों साल पहले भी लोग इस प्रॉब्लम के बारे में, इस चीज के बारे में समझने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन हमारी दुनिया में दो ऐसे साइंटिस्ट हुए जिन्होंने motion को समझने का, पढ़ने का पूरा तरीका ही बदल दिया। कौन थे वो? पहले तो, पहले थे गैलीलियो गैलीली और उसके बाद हुए इसाक न्यूटन। इन्होंने motion को समझने का, पढ़ने का पूरा तरीका बदल दिया। कैसे? तो पहले समझिए कि पहले के जमाने में लोग क्या सोचते थे, कैसे motion को देखते थे। जैसे उदाहरण यहां पर दिया हुआ है कि ग्राउंड पर एक बॉल है, जैसे कोई फुटबॉल है, उसको अगर हम लोग किक कर देते हैं, मार देते हैं, तो कुछ दूर जाने के बाद वो बॉल क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। ठीक है भाई, रुक जाएगा। तो यहां पर इस तरीके के उदाहरण दुनिया में लोग अपने आसपास देख रहे थे, सैकड़ों हजारों सालों से देख रहे थे कि कोई भी ऑब्जेक्ट है अगर उसको motion के कंडीशन में हम लोग करते हैं, उसको कुछ स्पीड देते हैं, तो थोड़ी देर बाद जाने के बाद वो रेस्ट के कंडीशन में आ जाता है। तो पहले के जमाने के लोगों का यह मानना था, यह सोचना था कि जो यहां पर ऑब्जेक्ट है, दुनिया में कोई भी ऑब्जेक्ट है, उसके लिए नेचुरल स्टेट क्या हो जाएगा, रेस्ट हो जाएगा। मतलब, मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट motion कर रहा है, वो चाहता है कि हम और रेस्ट में आ जाएं। मतलब कि कोई गाड़ी चल रही है, वो रेस्ट में आ जाना चाहता है, कोई आपका, अ, दौड़ रहा है वो रेस्ट में आना चाहता है, कोई ऑब्जेक्ट कहीं गिर रहा है तो वो रेस्ट में आना चाहता है। मतलब कि कोई तो भी दुनिया का ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट के कंडीशन में आना चाहता है। रेस्ट एक नेचुरल कंडीशन है, ऐसा यहां पर पहले लोग मानते थे। लेकिन जब यहां पर गैलीलियो गैलीली आए, इसके बाद इसाक न्यूटन आए, इन्होंने motion का नया परिभाषा दिया, नए तरीके से motion को समझाया, और ये जो विचार था कि रेस्ट का कंडीशन नेचुरल कंडीशन होता है, इसको एक तरीके से खारिज कर दिया, गलत साबित कर दिया। तो इस चीज के बारे में हम लोग यहां पर आगे अच्छे से पढ़ने वाले हैं और उसके लिए हम लोग क्या पढ़ेंगे, laws of motion वगैरह पढ़ेंगे।
अब यहां पर देखिए क्या कहता है कि in our everyday life we observe that some effort is required to put a stationary object into motion और to stop a moving object. Simple सी बात है भाई, हमारे आसपास की दुनिया में, नॉर्मल रोजाना की दुनिया में हम देखते हैं कि बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं, अगर उनको motion में डालना है, रेस्ट से motion में डालना है, तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें एक प्रकार से एफर्ट लगाना पड़ता है। इसी प्रकार से कोई ऑब्जेक्ट है, उसको वो अगर motion में है और उसको अगर रेस्ट में लाना है तो हमें क्या करना पड़ता है, एफर्ट लगाना पड़ता है। जैसे उदाहरण के लिए अगर आप देखें, आपके हाथ में क्रिकेट बॉल है और क्रिकेट बॉल को फेंकना है, गति देना है, motion के कंडीशन में डालना है, तो आप क्या करते हैं, ऐसे फेंकते हैं, एफर्ट लगाते हैं। इसी प्रकार से आपके, आप क्रिकेट खेल रहे हैं, बैट्समैन ने क्या किया, बॉल को हिट किया और बॉल उड़ करके आपकी तरफ आता है और आप बॉल को कैच करते हैं, तो वहां पर आप क्या करते हैं, बॉल को motion से रेस्ट में लाते हैं। तो यहां पर इस कंडीशन में आपको क्या करना पड़ता है, एफर्ट लगाना पड़ता है। और नॉर्मल जिंदगी में ये जो एफर्ट होता है ये हमें फील होता है, कैसे, जो आपके मसल से ताकत लगती है उससे आप लोग फील करते हैं। तो सिंपली अगर समझें तो यहां पर ये जो एफर्ट हम लोग लगा रहे हैं, जिससे किसी भी ऑब्जेक्ट के स्टेट ऑफ motion को हम लोग चेंज कर रहे हैं, वो एफर्ट हम लोग किस रूप में लगाते हैं, या तो पुश के रूप में, या तो पुल के रूप में, या फिर हिट के रूप में। जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, किसी गाड़ी को, कोई कार है, वो खड़ा है, वो इंजन उसका स्टार्ट नहीं हो रहा है, उसको अगर motion के कंडीशन में लाना है तो हम क्या करेंगे, उसको पुश करेंगे, धक्का देंगे, दो चार लोग मिलकर के धक्का देंगे तो कुछ देर बाद वो गाड़ी क्या होगा, चलने लगेगा, धीरे धीरे चलने लगेगा। उसी प्रकार से अगर कोई बॉल आपकी तरफ आ रहा है तो वहां पर बॉल के ऊपर एफर्ट लगाएंगे जिससे कि आप उसको रोकेंगे, एक तरीके से पुश करेंगे, ऐसे सामने से आएगा तो ऐसे पुश करेंगे और उसको रोकेंगे। आप क्रिकेट खेल रहे हैं और बॉल है, उसको क्या करना है, स्टेट ऑफ motion चेंज करना है, तो वहां पर आप बॉल को हिट करते हैं बैट से, उससे क्या हो जाता है, एक तरीके का एफर्ट लगता है जिससे कि स्टेट ऑफ motion में चेंज आ जाता है। इसी प्रकार से पुल करके भी आप क्या करते हैं, एफर्ट लगाते हैं जिससे कि स्टेट ऑफ motion चेंज होता है। यही चीज कहता है कि we ordinarily experience this as a muscular force and say that we must push push और हिट और pull on an object to change its state of motion. मतलब कि किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर हम लोग पुश का इफेक्ट डाल करके, हिट का इफेक्ट डाल करके या पुल का इफेक्ट डाल करके उसके स्टेट ऑफ motion को चेंज कर सकते हैं। स्टेट ऑफ motion को चेंज करने का क्या मतलब हुआ, मतलब कि वो ऑब्जेक्ट रेस्ट के कंडीशन में है तो वो क्या करेगा, चलने लगेगा। अगर वो चल रहा है तो उसकी स्पीड को हम लोग चेंज कर देंगे, डायरेक्शन को चेंज कर देंगे, या फिर वो ऑब्जेक्ट motion में है तो उसको रेस्ट में ला दे देंगे। तो मतलब कि स्टेट ऑफ motion को यहां पर हम लोग चेंज कर रहे हैं, ठीक है।
कहता है कि the concept of force is based on this push, hit और पुल। और यही जो एफर्ट हम लोग लगाने की बात कर रहे हैं ना, यही एफर्ट क्या है, यही एफर्ट हमारा force है। अब force के बारे में डिटेल में नहीं पढ़ना है यहां पर, क्यों नहीं पढ़ना है? क्योंकि पिछले क्लास में आपने एफर्ट, अ, force के बारे में अच्छी तरीके से पढ़ लिया है, उसको डिटेल में पढ़ा है। तो सिंपली समझ लीजिए कि यहां पर जो motion होता है वो क्यों होता है, कोई ऑब्जेक्ट motion क्यों करता है, force की वजह से। कोई ऑब्जेक्ट का स्टेट ऑफ motion क्यों चेंज होता है, force की वजह से। सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात आप लोग समझ गए। अगर force का आपको डेफिनेशन लिखना है या फिर जानना है तो सिंपल सा डेफिनेशन है, छोटा सा, वो यहां पर आप लिख सकते हैं। Force is a push और pull which changes और tends to change the state of rest, uniform motion, direction of motion और shape and size of body. मतलब क्या, force एक प्रकार का पुश या फिर पुल है जो कि किसी भी ऑब्जेक्ट के motion को, स्टेट ऑफ motion को या तो चेंज करता है या फिर चेंज करने की कोशिश करता है। ऐसा नहीं है कि हर बार force लगेगा तो ऑब्जेक्ट में motion आ ही जाएगा, स्टेट चेंज हो जाएगा, कई बार नहीं चेंज होता है। जैसे उदाहरण के लिए अगर मैं इस पेन को यहां से फेंक दूं तो क्या इसके स्टेट में चेंज आएगा? जी हां, चेंज आ जाएगा। तो यहां से इसके फेंक, इसको फेंकूंगा तो यहां पर ये स्पीड में जा उधर जाने लगेगा। लेकिन मैं जाकर के अगर एक ट्रेन को धक्का देने लगूं तो क्या मेरे force लगाने की वजह से ट्रेन motion में आ जाएगा क्या? स्टेट ऑफ motion ट्रेन का चेंज हो जाएगा क्या? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं होगा। यहां पर वही बात है कि force मतलब क्या? मतलब कि या तो वो चेंज करेगा या फिर चेंज करने की कोशिश करेगा state of motion of an object. अब स्टेट वो रेस्ट में भी हो सकता है, यूनिफॉर्म motion में भी हो सकता है, ऑब्जेक्ट जो है उसका डायरेक्शन भी चेंज किया जा सकता है force लगा करके, उसके शेप और साइज को भी चेंज किया जा सकता है। हम लोग अलग-अलग तरीके से force को force लगा करके ऑब्जेक्ट में चेंज ला सकते हैं। तो सिंपल सी बात यहां पर force की बात हमने कर ली। अब यहां पर देखें तो आगे यहां पर कहता है कि let us now ponder about a force, what is, what is it? Force क्या होता है भाई, एक तरीके से हमने शॉर्ट में तो समझ लिया। कहता है कि in fact no one has seen, tested और फेल्ट अ force. Force की बात करता है तो बोलता है कि force को ना तो हमने टेस्ट किया है, ना तो force को हमने देखा है और ना ही force को हमने फील किया है। लेकिन जब किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर Force लगता है तो उसके इफेक्ट, इफेक्ट को हम लोग फील करते हैं। जैसे यहां पर अगर मैं इस पेन के ऊपर force लगाऊं, इसको फेंक दूं, तो इफेक्ट क्या होगा? इफेक्ट ये होगा कि ये ऑब्जेक्ट motion में हो जाएगा, motion में जाकर के कहीं हिट करेगा, किसी व्यक्ति को हिट करेगा, किसी सामान को हिट करेगा, तो या तो उस व्यक्ति को चोट लगेगा या कोई सामान में टच करेगा तो वो टूट जाएगा। तो हमने क्या किया, force लगने की वजह से जो इफेक्ट क्रिएट हुआ ना, उसको फील किया, इसको उड़ते हुए देखा, motion में देखा, वहां जब टकराया तो चोट लगते हुए देखा, टूटते हुए देखा। तो हम क्या करते हैं, force के इफेक्ट को फील करते हैं, force को यहां पर हम लोग नहीं फील करते हैं, ना तो देखते हैं। कहता है कि it can only be explained by describing what happens when a force is applied to an object. अगर force को हमें डिस्क्राइब करना है, एक्सप्लेन करना है, तो हम उसको एक्सप्लेन करते हैं कि force लगाने की वजह से क्या इफेक्ट क्रिएट होता है। जैसे हमने क्या किया, force लगाया, आपको यहां से एक थप्पड़ उठा करके मार दिया, तो क्या हुआ, force लगाया, आपको इफेक्ट फील हुआ कि भाई देखो मेरे गाल पर लाल हो गया, मेरा गाल में चोट लग गया। तो ये क्या हुआ, force का इफेक्ट आपके ऊपर हुआ, और उस इफेक्ट को एक प्रकार से हम डिस्क्राइब कर सकते हैं, बता सकते हैं और उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। यहां पर कहता है pushing, hitting and pulling of objects are all ways of bringing object in motion. ये जो यहां पर हमने देखा पुशिंग के बारे में, हिटिंग के बारे में, पुलिंग के बारे में, ये सब तरीके हैं जिनसे किसी भी ऑब्जेक्ट को motion में लाया जा सकता है। They move because we make force act on them. हम किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव क्यों करवा पाते हैं? क्योंकि हम उसके ऊपर force लगाते हैं। ये चीज तो हम क्लियर कर चुके हैं, बहुत ही सिंपल सी चीज है। force के बारे में आप पिछले क्लास में भी पढ़े हैं तो उतना ज्यादा आपको डाउट होना नहीं चाहिए, प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए। यहां पर जैसे उदाहरण देता है कि हम लोग यहां पर स्प्रिंग के ऊपर अगर force लगाएंगे तो उसके शेप और साइज को हम लोग चेंज कर सकते हैं। यहां पर इस बॉल के ऊपर force लगाएंगे तो इसके शेप एंड साइज को चेंज कर सकते हैं। यहां पर अगर हम लोग क्रिकेट, अ, हॉकी खेल रहे हैं, बॉल के ऊपर force लगाएंगे तो बॉल का स्टेट ऑफ motion चेंज हो जाएगा। इसी प्रकार से यहां ये जो कार्ट है इसके ऊपर पुश करेंगे तो यहां पर इसका स्टेट ऑफ motion हो जाएगा। तो यहां पर कई तरीके से force लगा करके हम लोग इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं और वो इफेक्ट को हम एनालाइज कर सकते हैं। अब यहां पर आगे कहता है कि from your studies in earlier classes you are also familiar with the fact that a force can be used to change the magnitude of velocity of an object. ये चीज तो मैंने अभी तुरंत बात किया कि भाई पीछे क्लासेस में आपने force के बारे में जो पढ़ा है उसके हिसाब से आपको यह भी पता होगा कि आप वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को भी चेंज कर सकते हैं force लगा करके। जैसे किसी ऑब्जेक्ट को फास्ट मूव करवा सकते हैं या फिर स्लो मूव करवा सकते हैं, या फिर ऑब्जेक्ट के डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं, motion के डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं। इसके साथ ही Force लगा करके शेप एंड साइज चेंज कर सकते हैं। अब देखिए यहीं से पॉइंट्स उठा करके यहां पर मैंने ये डेफिनेशन बनाया था, तो ये डेफिनेशन आप यहां पर लिख सकते हैं और इसको एग्जामिनेशन में अगर आपसे पूछे, वैसे चांस कम है लेकिन पूछेगा तो आप यहां पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने आ जाता है टॉपिक एक 8.1। 8.1 क्या है? Balanced and unbalanced force. अब यहां पर बैलेंस और अनबैलेंस की बात करता है, तो बैलेंस कब होता है? जब एक तरीके से कहीं पर हम लोग दो फोर्सेस लगाएंगे तब होगा कि भाई को फोर्स बैलेंस हो रहा है या फिर अनबैलेंस। सिंपली इसको समझिए कि बराबर हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, ये चीज यहां पर बोलता है। बैलेंस मतलब क्या? फोर्स बराबर हो गया। अनबैलेंस मतलब क्या? फोर्स बराबर नहीं है। अब कैसे बराबर और कैसे नहीं बराबर ये समझते हैं। तो यहां पर देखिए एग्जाम्पल दिया है कि देखिए यहां पर एक बॉक्स रखा गया है टेबल पर। अब इस बॉक्स को दो तरफ से रस्सियों से बांधा गया है, एक तरफ यहां से रस्सियों से बांध दिया गया और एक इस तरफ से रस्सी से बांध दिया गया, और दोनों तरफ स्ट्रिंग्स को खींच करके हम लोग बॉक्स को खींच सकते हैं। अब यहां पर बात है कि मान लो हम लोग इधर से खींच रहे हैं, इस स्ट्रिंग को पकड़ करके, रस्सी को पकड़ करके खींचते हैं और यहां पर इधर से नहीं खींचते हैं, तो बॉक्स किधर जाएगा? बॉक्स इस डायरेक्शन में जाएगा। लेकिन अगर हम लोग इसका उल्टा करें और हम लोग क्या करें, वाई तरफ से इसको पुल करें और इधर से नहीं पुल करेंगे तो क्या होगा, बॉक्स इस वाई डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है। लेकिन हम क्या करते हैं अब, अब यहां पर दोनों डायरेक्शन से फोर्स लगाते हैं और दोनों डायरेक्शन से इस रस्सी को खींचने का काम करते हैं, तो यहां पर यह बॉक्स किस तरफ जाएगा? तो भाई यहां पर अब आप समझिए अनबैलेंस्ड और बैलेंस्ड फोर्स। मतलब यहां पर सिंपली यह है कि यहां पर क्या हो रहा है, दो डायरेक्शन है जहां पर फोर्स लग सकते हैं। दो डायरेक्शन में एक तरफ फोर्स इधर लग रहा है, एक इधर लग रहा है। यह चीज आपने क्लास एट में भी पढ़ी है, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर हमने देखा है कि जब अनबैलेंस्ड फोर्स लगता है, मतलब जब फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, सॉरी मैंने अनबैलेंस्ड बोल दिया, फोर्स जब अपोजिट डायरेक्शन में लगता है तो वहां पर हम लोग क्या करते हैं, फोर्स को सब्सट्रैक्ट करते हैं। मतलब कि यहां इस तरफ अगर 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है और इधर 20 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, तो किस डायरेक्शन में ज्यादा फोर्स लग रहा है, इस डायरेक्शन में ज्यादा फोर्स लग रहा है। तो ये, ये बॉक्स किस डायरेक्शन में जाएगा, इस डायरेक्शन में जाएगा यहां पर। समझ गए क्यों जाएगा, क्योंकि यहां पर फोर्स हमारा अनबैलेंस्ड है।
क्यों अनबैलेंस्ड है? क्योंकि एक तरफ ज्यादा force लग रहा है, दूसरे डायरेक्शन में कम force लग रहा है। लेकिन यहां पर अगर इस force को हम लोग क्या कर दें, बैलेंस कर दें। बैलेंस कैसे होगा? बैलेंस होगा जब यहां पर बराबर force लगेगा। तो अगर दोनों डायरेक्शन में 10-10 न्यूटन का force लगेगा तो यहां पर क्या होगा, बॉक्स अपने पोजीशन पर बना हुआ रहेगा, किधर भी वो नहीं जाएगा। और यहां पर हमारा ये क्या हो जाएगा, बैलेंस्ड force का कंडीशन हो जाएगा। सिंपल सी बात यहां पर क्या बोल रहा है कि देखिए यहां पर ऑब्जेक्ट के ऊपर जब दो डायरेक्शन से force लगे तो यहां पर बॉक्स का जो मूवमेंट होगा, ऑब्जेक्ट का जो मूवमेंट होगा, ज्यादा force वाले डायरेक्शन की ओर होगा। यह चीज आपने बहुत अच्छे से समझी होगी अगर आपने कभी बचपन में टग ऑफ वार खेला होगा। मतलब ये जो खेल है, रस्सी को खींचने का खेल अगर खेला है आपने, इसमें क्या होता है, दो तरफ से टीमें होती हैं और दोनों एक दूसरे को रस्सी से खींच रहे होते हैं। कौन जीतता है? वही जीतता है जो कि ज्यादा ताकत लगाता है। तो यहां पर इन दोनों में क्या हो रहा है, कोई भी नहीं खींच नहीं पा रहा है। क्यों? क्योंकि यहां पर बैलेंस्ड force लग रहे हैं, दोनों प्लेयर क्या कर रहे हैं, बराबर force लगा रहे हैं, इसलिए दोनों खड़े हैं। लेकिन अगर एक प्लेयर ज्यादा force लगा करके खींच देगा तो क्या हो जाएगा, वो खींच लेगा और वो जीत जाएगा, दूसरा उसकी तरफ गिर जाएगा। समझ गए? तो ये चीज तो आपको अच्छे से पता होगी कि भाई यहां पर जिस डायरेक्शन में ज्यादा force लगेगा उस डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट का मूवमेंट होता है, और यहां पर मूवमेंट कब नहीं होगा, जब बैलेंस्ड force लगेंगे। यहां पर क्या हो रहा है, बैलेंस्ड force लग रहा है, इसलिए ना तो ये इधर खींच रहा है ना तो ये इधर खींच रहा है। तो यहां पर यही चीज है, बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड force बहुत ही सिंपल सी चीज है। ऑब्जेक्ट के ऊपर दो डायरेक्शन से force लगे और दो डायरेक्शन में अगर इक्वल force लग रहा है तो ऑब्जेक्ट का मूवमेंट किधर भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि दोनों force बराबर हैं। लेकिन वहीं अगर एक तरफ से ज्यादा force लगता है, दूसरी तरफ से कम force लगता है, तो ज्यादा force वाले डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट का मूवमेंट होगा। क्यों? क्योंकि ये चीज आपने क्लास एट में भी पढ़ी है कि भाई जिस तरफ ज्यादा force होगा उधर मूवमेंट होगा। क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा है कि जब अपोजिट डायरेक्शन में फोर्सेस लगते हैं तो उनको हम क्या करते हैं, सब्सट्रैक्ट करते हैं। समझ गए? जब सेम डायरेक्शन में लगते हैं force तो उनको हम क्या करते हैं, ऐड करते हैं। ये चीज क्लास एट में आपने समझी है, ठीक है। तो यहां पर यही चीज है, बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड force आप समझ लिए कि भाई अगर हम लोग दो डायरेक्शन में force लगा रहे हैं और अगर इक्वल force लग रहा है तो ऑब्जेक्ट का मूवमेंट नहीं होगा। मूवमेंट नहीं होगा मतलब क्या, वो बैलेंस्ड force है। अगर हम लोग दो डायरेक्शन में force लगा रहे हैं, एक डायरेक्शन में ज्यादा force लग रहा है, दूसरे में कम लग रहा है, तो ऑब्जेक्ट का मूवमेंट ज्यादा force वाले डायरेक्शन में हो जाएगा। समझ गए? सिंपल सी बात है, बहुत आसानी से क्लियर हो गया, कुछ ज्यादा टफ इसमें है भी नहीं, ठीक है। अब यहां पर देखिए, आपको अब इसके आगे की बात समझनी है। आगे क्या बोलता है कि यहां पर कुछ बच्चे हैं, जैसे कि यहां पर ये इन बच्चों को आप देख रहे हैं, कहता है कि what happens when some children try to push a box on a rough floor. एक बॉक्स है जो कि रफ फ्लोर पर रखा हुआ है, मतलब सरफेस चिकना नहीं है, बहुत ही रफ है। उस रफ फ्लोर पर बॉक्स रखा हुआ है, ये बच्चे यहां पर इस बॉक्स को धकेलने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये धकेलने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा? अगर ये थोड़ा ताकत लगाएंगे तो बॉक्स बिल्कुल भी नहीं हिलेगा, जरा सा भी नहीं हिलेगा। क्यों नहीं हिलेगा? क्योंकि यहां पर बैलेंस्ड फोर्स अप्लाई हो रहा है, इस वजह से। अब बोलेगा सर यहां पे बैलेंस्ड फोर्स कैसे है? यहां दो बच्चे हैं, दोनों एक ही डायरेक्शन में फोर्स लग रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन में तो कोई धक्का नहीं दे रहा है, तो फिर यहां पर यह बैलेंस्ड फोर्स कैसे लग रहा है? तो यहां पर आता है एक फोर्स जिसको कि हम लोग कहते हैं फ्रिक्शन। फ्रिक्शन के बारे में भी आप पीछे के क्लासेस में पढ़ चुके हैं। फ्रिक्शन क्या होता है? एक प्रकार का फोर्स होता है जो कि मोशन के डायरेक्शन के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। मतलब कि ये बच्चे इस तरफ फोर्स लगा रहे हैं तो फ्रिक्शन का फोर्स इस तरफ लग रहा है, तो यहां पर क्या हो जा रहा है? बैलेंस फोर्स हो जा रहा है, जिससे कि ऑब्जेक्ट का मोशन नहीं हो रहा है, ऑब्जेक्ट का पोजीशन चेंज नहीं हो रहा है। तो यहां पर क्या करना होगा इनको, अगर इस बॉक्स को आगे ढकेलना है तो जितना भी फ्रिक्शन फोर्स है उससे ज्यादा फोर्स लगाना होगा, मतलब कि एक प्रकार का अनबैलेंस्ड फोर्स लगाना होगा, तभी यहां पर ये बच्चे जो हैं इस बॉक्स को आगे की ओर धकेलने पाएंगे। समझ गए? तो यही चीज है, यहां पर फ्रिक्शन की बात भी ज्यादा डिटेल में नहीं की गई है। क्यों नहीं किया गया है? क्योंकि पीछे के क्लासेस में आप फ्रिक्शन के बारे में पढ़ चुके हैं। कहता है कि the box with a small force the box does not move because of friction acting in the direction opposite to the push. वही बात है जो मैंने कहा कि जिस डायरेक्शन में बच्चे फोर्स लगा रहे हैं उसके अपोजिट डायरेक्शन में बॉक्स के ऊपर क्या लग रहा है, एक फोर्स लग रहा है, फ्रिक्शन का फोर्स, जो कि बच्चों के द्वारा लगाए गए फोर्स के बराबर है, जिससे कि ये दोनों फोर्स बैलेंस हो जा रहे हैं और बॉक्स का कोई भी मूवमेंट नहीं हो रहा है। यहां पर फ्रिक्शन फोर्स के बारे में क्या कह रहा है? फ्रिक्शन फोर्स के बारे में यह चीज आप पहले से पढ़ चुके हैं कि the this friction force arises between two surfaces in contact. Friction force कहां लगता है? जब दो सरफेस आपस में कांटेक्ट में आते हैं तब वहां पर फ्रिक्शन फोर्स लगता है, और यह फ्रिक्शन फोर्स लगता है अपोजिट डायरेक्शन में, मूवमेंट या फिर मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में। यहां पर यह फोर्स कहां लग रहा है? बॉक्स के बॉटम और सरफेस के बीच में, रफ सरफेस के बीच में। मतलब कि यहां पर यह बॉक्स जमीन पर रखा हुआ है, तो ये जो रफ जमीन है और बॉक्स का बॉटम है उनके बीच में क्या लग रहा है? यहां पर फोर्स लग रहा है, फ्रिक्शन का फोर्स लग रहा है।
यहां पर वही बात है कि it balances the pushing force and therefore the box does not move. In figure 8.4b the children push the box harder but the box still does not move. This is because the friction force still balances the pushing force. बच्चों ने थोड़ा और जोर लगाया, फिर भी बॉक्स नहीं हिला। क्यों नहीं हिला? क्योंकि यहां पर जो फ्रिक्शन force है अभी भी बच्चों के पुश के force को बैलेंस कर दे रहा है। लेकिन उसके बाद बच्चे और ज्यादा ताकत लगा करके पुश करते हैं तो वहां पर बच्चों के द्वारा जो पुश का force है वो फ्रिक्शन force से ज्यादा हो जाता है, तब बॉक्स आगे की ओर मूव करना शुरू कर देता है। मतलब क्या, एक प्रकार का अनबैलेंस्ड force का कंडीशन क्रिएट होता है। यहां पर बच्चे जो पुश कर रहे हैं वो force ज्यादा है, फ्रिक्शन force कम है, इस वजह से यहां पर बच्चे आसानी से इस बॉक्स को आगे की ओर धक्का देने पा रहे हैं। तो यहां पर फ्रिक्शन की भी बात हो गई। यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर अब क्या कहता है, आगे कहता है कि what happens when we ride a bicycle. हम लोग जब बाईसाइकिल चलाते हैं तब क्या होता है, हम लोग पैडल मारते हैं, पैडल ऐसे घुमाते हैं और हमारा साइकिल बाईसाइकिल आगे की ओर चलते रहता है। लेकिन जैसे ही हम लोग पैडल मारना बंद कर देते हैं वैसे वैसे बाईसाइकिल हमारा धीरे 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 स्लो होने लगता है। और ये बाईसाइकिल स्लो क्यों होता है? क्योंकि यहां पर भी फ्रिक्शन का force काम करता है और फ्रिक्शन जो है बाईसाइकिल के motion को अपोज करता है और वो धीरे धीरे साइकिल पर force लगाता है, जिससे कि हमारा बाईसाइकिल धीरे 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 क्या हो जाता है, रुक जाता है। समझ गए? अगर हमें बाईसाइकिल को चलाते रहना है, लगातार चलाना है, उसको रोकना नहीं है, तो हमें क्या करना होगा, फिर से पेडलिंग मारना करना होगा, पेडल फिर से मारना होगा, जिससे कि साइकिल आगे की ओर चलेगा। मतलब यहां पर यह है कि Uh, thus appear that an object maintains its motion under the continuous application of an unbalanced force. यहां पर कहता है कि ऐसा देख करके हमें लगता है कि जब तक हम अनबैलेंस्ड force लगाते रहेंगे तब तक ऑब्जेक्ट हमारा motion कंटिन्यू रखेगा। मतलब अनबैलेंस्ड force लगाओ motion होते रहेगा, नहीं लगाओगे तो तुम्हारा ऑब्जेक्ट जो है वो रुक जाएगा, रेस्ट में आ जाएगा। लेकिन यहां पर देखिए ये जो बात है जो कि हमको ये समझ में आ रही है ये बिल्कुल गलत है। मतलब यहां पर यह क्लियर दिमाग में बैठा लीजिए कि आपको अनबैलेंस्ड force लगाने की जरूरत नहीं है motion करने के लिए, कि अनबैलेंस्ड force लगाएंगे तभी ऑब्जेक्ट का motion होगा, ऐसी बात नहीं है। हम लोगों को क्या करना होता है, हम लोगों को यहां पर ठीक इसका उल्टा करना होता है। कैसे, आइए समझते हैं। कहता कि however it is quite incorrect, ये तो हमने समझ लिया कि भाई ऐसी बात नहीं है। कहता कि an object moves with a uniform velocity when the forces acting on the object are balanced and there is no net external force on it. कहता है, मैंने कहा ना कि जैसा हमने बात किया बिल्कुल उसका उल्टा बात है। क्या बात है भाई कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर उसके ऊपर बैलेंस्ड force लग रहा है, दोनों तरफ से बराबर force लग रहे हैं, तब वो अपने स्टेट ऑफ motion को कंटिन्यू रखता है। यूनिफॉर्म motion में, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से वो motion करते रहता है, ठीक है। अगर उसके ऊपर कोई भी एक्सटर्नल, नेट एक्सटर्नल force ना लगे। कहता है कि अगर किसी भी तरीके से अनबैलेंस्ड force हम लोग लगाते हैं तो उसके motion में चेंज आ जाएगा। मतलब उसको अगर पुश करेंगे तो स्पीड बढ़ जाएगा, अगर वहां पर अपोजिट डायरेक्शन से पुश करेंगे तो स्पीड स्लो हो जाएगा, मतलब क्या, motion में चेंज आ जाएगा। यहां पर हमें क्या समझना है कि जब भी किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर बैलेंस्ड force लगता है तो वो क्या करता है, अपने यूनिफॉर्म motion को कंटिन्यू रखता है, समझ गए। और वहीं पर अगर हम लोग यहां पर क्या करते हैं, अनबैलेंस्ड force लगा देते हैं, तो वहां पर स्टेट ऑफ motion में क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। समझ गए। ये चीज आपको समझना बहुत ही जरूरी है क्योंकि आगे इससे जुड़े हुए बातें ही आपको समझनी है। कहता है कि if an unbalanced force is applied on the object there will be change either in its speed और in the direction of motion. Unbalanced force लगाएंगे तब ऑब्जेक्ट का या तो स्पीड चेंज हो जाएगा या तो उसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा, मतलब कि motion में चेंज आ जाएगा। कहता है कि thus to accelerate the motion of an object an unbalanced force is required. किसी भी ऑब्जेक्ट को एक्सेलरेट करने के लिए, मतलब कि वेलोसिटी को चेंज करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है, अनबैलेंस्ड force चाहिए होता है। कहता है कि and the change in its speed और in the direction of motion would continue as long as this unbalanced force is applied. मतलब यहां पर क्या बात है कि जब तक हम अनबैलेंस्ड force लगा करके रखेंगे तब तक वहां पर स्टेट ऑफ motion में चेंज होते रहेगा। जब तक ऑब्जेक्ट के ऊपर हम लोग force लगा करके रखेंगे तब तक वो ऑब्जेक्ट स्पीड में उसका चेंज आते रहेगा। जैसे अगर हम लोग लगातार पैडल मारते रहेंगे तो साइकिल का स्पीड बढ़ते रहेगा, और अगर हम लोग क्या करेंगे वहां पर उसको छोड़ देंगे तो वो अपने यूनिफॉर्म motion में चलेगा। फिर आप सोचिएगा सर यहां पे ये कैसे हो रहा है कि हम लोग जब साइकिल चलाते हैं हम लोग उसके ऊपर force नहीं लगाते हैं, अनबैलेंस force छोड़ देते हैं, मतलब कि पैडल नहीं मारते हैं, तो वो रुक क्यों जाता है? रुक इसलिए जाता है क्योंकि साइकिल के ऊपर और भी तरीके के force लग रहे हैं, फ्रिक्शनल force लग रहा है, ग्रेविटेशनल force लग रहा है, विंड का अपोजिशन force लग रहा है, विंड एक तरीके से साइकिल को अपोज कर रहा है motion को, तो वहां पर उसकी वजह से वो जो साइकिल है, उस साइकिल के ऊपर अनबैलेंस्ड force लग रहा है जो कि उस साइकिल को रोक देता है, रेस्ट के कंडीशन में ला देता है। और कोई भी हमारे आसपास का ऑब्जेक्ट है, उन सभी के ऊपर ये सारे force लगते हैं जिससे कि वो ऑब्जेक्ट रेस्ट के कंडीशन में आ जाता है। समझ गए? तो यहां पर सिंपल बात आपको समझ में आ गया कि भाई बैलेंस्ड force लगेगा मतलब क्या, यूनिफॉर्म motion कंटिन्यू होगा, यूनिफॉर्म वेलोसिटी। अगर अनबैलेंस्ड force लगेगा तो स्टेट ऑफ motion में चेंज आ जाएगा, या तो ऑब्जेक्ट का स्पीड बढ़ेगा या घट जाएगा या फिर डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। कहता है कि however if this force is if this force is removed completely, the object would continue to move with the velocity it has acquired till then. मतलब कि हमने कोई ऑब्जेक्ट के ऊपर force लगाया, मान लो हम क्या करते हैं, अर्थ पर भाई ग्रेविटी है ना, अर्थ पर यहां पर हमारा फ्रिक्शन है और भी तरीके के force हैं, हम लोग अंतरिक्ष में चले जाते हैं, अंतरिक्ष में साइकिल चलाते हैं। हमने क्या किया, पैडल मारा, भाई वहां पर रॉकेट वगैरह चलता है, एग्जांपल के लिए बता रहा हूं कि हमने क्या किया, पैडल मारा, पैडल मार करके साइकिल को 100 की स्पीड पकड़ा दिया, ठीक है। उसके बाद पैडल मारना हम बंद कर देते हैं, तो क्या होगा, वो साइकिल जो है वो हमेशा के लिए, जिंदगी भर के लिए क्या होगा, 100 की स्पीड पर ही चलता रहेगा, कभी वो नहीं रुकेगा, कभी वो जीरो की स्पीड पर नहीं आएगा। समझ गए? अगर उसके ऊपर दूसरा कोई ऑब्जेक्ट force लगाएगा तभी वो अपना स्टेट ऑफ motion को चेंज करेगा, अपने डायरेक्शन को चेंज करेगा। समझ गए? तो सिंपली बात यहां पर यह है कि ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर हम लोग force लगाते हैं, अनबैलेंस्ड force, तब उसका स्टेट ऑफ motion चेंज होता है। हमने क्या किया, force लगाया, पैडल मारा तो उसका स्पीड इंक्रीज हो जाएगा। अगर ब्रेक लगाएंगे, force लगाएंगे तो स्पीड कम हो जाएगा। अगर हम इस प्रकार का कोई force नहीं लगाते हैं, force लगाना बंद कर देते हैं, तो जो स्पीड उसने एक्वायर की है, जो उसने motion एक्वायर किया है, जो वेलोसिटी एक्वायर किया है, उसी वेलोसिटी पर वो लगातार चलते रहेगा। तो बैलेंस्ड force, अनबैलेंस्ड force आप लोग समझ गए हैं। अब यहां पर हम लोग आगे बढ़ेंगे। आगे हमारा टॉपिक है 8.2 फर्स्ट लॉ of motion को यहां पर हम लोग पढ़ते हैं। फर्स्ट लॉ of motion को समझने के लिए हमें गैलीलियो के एक एक्सपेरिमेंट को समझना होगा, और ये जो एक्सपेरिमेंट है या फिर ये जो फर्स्ट लॉ of motion है, ये हमारे बैलेंस्ड और अनबैलेंस्ड force के कंसेप्ट के साथ जुड़ा हुआ है, जिसके अभी तुरंत हमने बात किया था। अब यहां पर देखिए क्या कहता है, कहता है कि by observing the motion of objects on an inclined plane, Galileo deduced that object move with a constant speed when no force acts on them.
जो अभी तुरंत हमने बात किया बैलेंस्ड force और अनबैलेंस्ड force के बारे में कि भाई यहां पर कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वो जाता है, मतलब वो उसके ऊपर कोई भी अनबैलेंस्ड force काम नहीं करता है, तो वो क्या करेगा, वो कांस्टेंट स्पीड पर चलता रहेगा। अब यहां पर अनबैलेंस्ड force हमने अभी तुरंत पढ़ा था, इसलिए मैंने वो वर्ड यूज कर लिया। लेकिन गैलीलियो साहब ने क्या बोला था, इन्होंने बोला था कि भाई कोई भी ऑब्जेक्ट है अगर उसके ऊपर हम लोग कोई भी force नहीं लगाते हैं, कोई भी force लगाने का मतलब क्या, कोई भी एक्सटर्नल force हम लोग नहीं लगाते हैं, तब वो ऑब्जेक्ट जो है कांस्टेंट स्पीड से motion करता रहेगा, हमेशा के लिए करता रहेगा, वो अपने स्टेट ऑफ motion को चेंज नहीं करेगा। ठीक है, अब यहां पर ये इनका एक्सपेरिमेंट हमें यहां पर पढ़ना है, समझना है। कहता है कि he observe that when a marble rolls down an inclined plane its velocity increases. अब यहां पर इन्होंने क्या किया, एक सेटअप बनाया। सेटअप कैसा बनाया भाई, इस प्रकार का सेटअप बनाया। इस सेटअप में क्या खास है, एक तरफ इंक्लाइन है जहां से बॉल को हम लोग नीचे की ओर गिराते हैं, और दूसरी तरफ सेम हाइट का एक इंक्लाइन है। ठीक है, ये डिक्लाइन है, ये इंक्लाइन है। ठीक है, तो यहां से जब हम लोग बॉल को नीचे की ओर गिराएंगे तो बॉल में क्या होगा, मोमेंटम गेन होगा। सॉरी, मोमेंटम आपने अभी पढ़ा नहीं है, आगे पढ़िएगा। ठीक है, तो बॉल में क्या होगा, इसका वेलोसिटी बढ़ेगा, इसका स्पीड इंक्रीज होगा। ठीक है, नीचे आते समय क्या होगा, इसका वेलोसिटी इंक्रीज होगा। ठीक है, वेलोसिटी इंक्रीज होगा। इसके बाद क्या होगा, वेलोसिटी इंक्रीज होने के बाद कहता है कि भाई आगे आप लोग अगले चैप्टर में पढ़िएगा कि वेलोसिटी क्यों इंक्रीज होगा। वेलोसिटी इंक्रीज होगा इसलिए क्योंकि बॉल के ऊपर एक force लग रहा है, ग्रेविटेशनल force लग रहा है। ग्रेविटेशन के बारे में आपको अगले चैप्टर में पढ़ना है, यहां पर नहीं पढ़ना है। वहां पर हम लोग अच्छे से बात करेंगे कि बॉल का वेलोसिटी कैसे बढ़ा, कितना बढ़ा, क्यों बढ़ा। ठीक है, अब यहां पर बात क्या है, आगे यहां पर कहता है कि it's attains a definite velocity, मतलब जब ये बॉल है इंक्लाइन से नीचे की ओर आ रहा है, ढलान पर नीचे की ओर आ रहा है, तो धीरे धीरे ये वेलोसिटी इसका इंक्रीज होते जाता है और सबसे नीचे पॉइंट पर जब पहुंचता है तो एक डेफिनेट वेलोसिटी ये अटेन कर लेता है, एक खास वेलोसिटी पर ये पहुंच जाता है। ठीक है, उसके बाद ये कहता है कि जब अपोजिट साइड के इंक्लाइन पर ये क्लाइंब करने लगता है तब इसका धीरे धीरे वेलोसिटी डिक्रीज करने लगता है। मतलब यहां पर क्या हुआ, ये जो सेटअप हमने तैयार किया, इस सेटअप में हमने बॉल को एक इंक्लाइन पर से गिरा दिया, इस डिक्लाइन पर से गिरा दिया। तो यहां पर बॉल था, बॉल का स्पीड कितना था, जीरो, वेलोसिटी कितना था, जीरो। यहां से बॉल को हमने छोड़ दिया तो ये बॉल के ऊपर force लगा ग्रेविटी का, ग्रेविटी के फोर्स के कारण इस बॉल का वेलोसिटी धीरे धीरे इंक्रीज होने लगा। मैक्सिमम वेलोसिटी इसका कहां पे होगा? ये जब यहां पर प्लेन सरफेस पर पहुंचेगा, मतलब सबसे नीचे पॉइंट पर जहां होगा, यहां पर इसका क्या हो जाएगा? मैक्स वेलोसिटी हो जाएगा। और जब ये इस इंक्लाइन पर वापस से चढ़ना शुरू कर देगा अपोजिट इंक्लाइन पर, तब धीरे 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 इसका वेलोसिटी क्या होने लगेगा? डिक्रीज करने लगेगा। और एक पॉइंट पर आकर के इसका वेलोसिटी कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। अब ये पॉइंट कौन सा होगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आइए यहां पर देखते हैं। यहां पर कहता है figure 8.5 C shows a marble resting on an ideal frictionless plane inclined on both side. अब यहां पर कहता है, यहां पर ये जो सी डायग्राम है इसमें दिखा रहा है कि एक मार्बल है, मार्बल बॉल, ये मार्बल यहां पर दिखाया जा रहा है, एक इंक्लाइन पर रेस्ट कर रहा है, ठीक है। और यहां पर आइडियल प्लेन है। आइडियल प्लेन मतलब कि वहां पर फ्रिक्शन फोर्स नहीं लग रहा है उनके बीच में, और भी कोई मतलब केवल फोर्स कौन सा लग रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, फ्रिक्शन वगैरह काम नहीं कर रहा है। हमने फ्रिक्शन के बारे में अभी तुरंत थोड़ी बातें की थी, तो फ्रिक्शन का फोर्स यहां पर नहीं लग रहा है, लग रहा है यहां पर सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। अब यहां पर कहता है कि Galileo argued that when the marble is released from left, जब हम लोग लेफ्ट साइड से इस तरफ से इंक्लाइन से जब छोड़ते हैं मार्बल को, वो जो बॉल है ना उसके लिए यहां पर मार्बल वर्ड यूज कर रहा है, जब उस मार्बल को हम लोग छोड़ते हैं तो ये स्लोप पर रोल डाउन करेगा और अपोजिट साइड पर जाकर के चढ़ जाएगा और सेम हाइट तक पहुंचेगा जिस हाइट से इस बॉल को हमने छोड़ा था। मतलब यहां पर इधर एक इंक्लाइन, ऐसा इंक्लाइन है, इस इंक्लाइन में हमने यहां से बॉल छोड़ा, नीचे आया, नीचे आया, नीचे आया, जब मिडिल में आया सबसे नीचे तो मैक्सिमम वेलोसिटी, फिर वो वापस इंक्लाइन पर चढ़ना शुरू कर देता है। कितनी हाइट तक जाएगा? जिस हाइट से हमने इधर से छोड़ा था उसी हाइट तक यहां पर यह बॉल पहुंचेगा, उसी लेवल पर पहुंचेगा। तो इसको अगर हम लोग इमेज से देखेंगे तो हमारे लिए जरा समझना इसको आसान होगा। तो ये देखिए, ये एक तरीके से आपका इमेज है। अब वहां पर जो इंक्लाइन दिखाया गया है ना, उस इंक्लाइन में ऐसे कर्व दिखाया गया, कर्व इस प्रकार से। तो वहां पर उस कर्व में थोड़ा सा समझना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि यहां पर इस प्रकार के इंक्लाइन में आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। तो यहां पर आप क्या देख रहे हैं, यहां पर देख रहे हैं कि हम लोग इस तरफ से, इस पॉइंट से यहां पर बॉल को छोड़ते हैं। जब बॉल को छोड़ते हैं तो जब इस पॉइंट पर बॉल आता है, यानी कि सबसे नीचे पॉइंट पर बॉल आता है, तो इसका क्या हो जाता है, मैक्स वेलोसिटी हो जाता है। और जब ये अपोजिट डायरेक्शन में जाने लगता है तो धीरे-धीरे इसका वेलोसिटी कम होने लगता है और यहां पर इस पॉइंट पर आकर के इसका वेलोसिटी जीरो हो जाता है। और ये हाइट कितना है, यहां पर हम लोगों का फ्रिक्शन काम नहीं कर रहा है। क्या काम नहीं कर रहा? फ्रिक्शन काम नहीं कर रहा है, सिर्फ एक force लग रहा है। कौन सा force? ग्रेविटेशनल force लग रहा है। तो यहां पर कहता है कि जितनी हाइट से हमने इस बॉल को छोड़ा था अपोजिट साइड में, उतनी ही हाइट तक ये बॉल पहुंचेगा और वापस से फिर इस तरीके से ये पूरा साइकिल चलते रहेगा। ठीक है, तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर ऐसा क्यों कहते हैं, यहां पर यह क्यों होता है, आइए जरा सा हम लोग समझते हैं। ठीक है, तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर कहता है कि if the inclination of the planes on both sides are equal then the marble will climb the same distance that it covered while rolling down. अब यहां पर कहता है कि ये जो इंक्लिनेशन हमने तैयार किया है, यहां पर अगर ये देखिए, ये इंक्लिनेशन, इंक्लिनेशन मतलब क्या? मतलब ये जो ढलान हमने बनाया है, अगर दोनों ढलान सेम है, दोनों इंक्लिनेशन हमारे सेम है, दोनों का एंगल अगर हमारा सेम है, यहां पर दोनों का एंगल अगर हमारा सेम है, तो यहां पर क्या हो रहा है? पहले तो हम समझ गए कि सेम इक्वल हाइट पर दोनों पहुंचेंगे, लेकिन अगर एंगल दोनों का सेम है, इंक्लिनेशन सेम है, ढलान सेम है, तो जितना दूरी बॉल ने यहां से यहां तक तय किया उतना ही दूरी बॉल यहां से यहां तक भी तय करेगा। मतलब कि बॉल को यहां से मिडिल पॉइंट तक आने में जितना दूरी तय करना पड़ा उतना ही दूरी यहां पर भी बॉल तय करेगा। यही चीज यहां पर गैलीलियो साहब बोल रहे हैं। अब आगे बढ़े तो आगे यहां पर क्या बात आता है भाई, आगे देख लेते हैं। आगे यहां पर कहता है कि if the angle of inclination of the right side plane were gradually decrease then the marble would travel further distance till it reaches the original height. अब कहता है कि देखो हम लोग क्या करते हैं, हमने शुरुआत में क्या किया, शुरुआत में तय किया कि भाई दोनों जो इंक्लिनेशन है इनके एंगल बराबर रहेंगे, इनका इंक्लिनेशन बराबर रहेगा, जितना ढलान इसमें उतना ही ढलान इसमें, ये हमने तय किया। तो भाई बराबर दूरी दोनों ने तय किया, मतलब बॉल ने दोनों तरफ बराबर दूरी तय किया। लेकिन अब हम क्या करते हैं, अब हम लोग एक तरफ का इंक्लिनेशन बढ़ा देते हैं, मतलब यहां पर देखो इस प्रकार का कर देते हैं, इधर देख रहे हो यहां पर इंक्लिनेशन कैसा है और उस तरफ इंक्लिनेशन कैसा है, यहां पर इंक्लिनेशन ऐसा है और यहां पर ऐसा है। तो यहां पर कहता है कि जब इस प्रकार का सिचुएशन हम लोग क्रिएट कर देंगे तो यहां पर जो बॉल है, यहां पर यह बॉल जब अपोजिट साइड के इंक्लिनेशन पर जाएगा तो वो ज्यादा दूरी तय करेगा। क्यों ज्यादा दूरी तय करेगा? ज्यादा दूरी तय इसलिए करेगा क्योंकि इस बॉल को सेम हाइट तक पहुंचना है, सेम लेवल तक पहुंचना है जितने हाइट से हमने इस बॉल को गिराया था।
इसलिए ये बॉल क्या करेगा, ज्यादा दूरी तय करेगा। समझ गए, ज्यादा दूरी बॉल तय कर रहा है, क्यों तय कर रहा है, क्योंकि इसको सेम हाइट तक जाना है, सेम हाइट तक पहुंचना है। अब सेम हाइट तक क्यों पहुंचना है भाई, क्योंकि दोनों का एनर्जी लेवल सेम है, ठीक है। अब कहता है कि if the right side plane were ultimately made horizontal, that is the slope is reduced to zero, the marble would continue to travel forever trying to reach the same height that it was released from. अब यहां पर कहता है कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ने जो ये इंक्लिनेशन तैयार किया, इस इंक्लिनेशन में यहां पर हमने क्या किया, शुरुआत में क्या लिया, शुरुआत में हमने लिया कि भाई हम लोग इंक्लिनेशन बराबर रखेंगे। दूसरी बार में क्या किया, इंक्लिनेशन थोड़ा सा कम किया, तब बॉल क्या करता है, बराबर हाइट तक जाने की कोशिश करता है, बराबर हाइट तक जाता है, ज्यादा दूरी तय करके जाता है, और थोड़ा सा एंगल कम कर देंगे तो और ज्यादा दूरी तय करेगा और बराबर हाइट तक जाएगा। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, लेकिन एक तरफ का इंक्लिनेशन ऐसा ही रखते हैं और दूसरी तरफ का इंक्लिनेशन हम लोग जीरो कर देते हैं, एंगल हम लोग जीरो कर देते हैं, मतलब ये फ्लैट सरफेस बना देते हैं हम लोग। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर ये जो बॉल है जब इन, इस इंक्लिनेशन से नीचे आएगा तो इस इंक्लिनेशन से नीचे आने के बाद ये इस डायरेक्शन में हमेशा चलते रहेगा, हमेशा के लिए वो ट्रैवल करते रहेगा, जाते जाएगा, जाते जाएगा। क्यों? क्योंकि वो खोज रहा है कि भाई कहां पर इंक्लिनेशन मिले कि हम ऐसे जाकर के इस बराबर लेवल पर पहुंच जाएं। मतलब समझे, मतलब जो बॉल को एनर्जी मिला यहां से इंक्लाइन में, इस इंक्लिनेशन में, उस एनर्जी से वो हमेशा आगे की ओर जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है कि कब मुझे वो इंक्लिनेशन मिल जाएगा कि मैं सेम लेवल तक पहुंच जाऊं, सेम हाइट तक पहुंच जाऊं। और सेम हाइट तक पहुंचने की कोशिश के लिए ये बॉल क्या करेगा, हमेशा इस लेवल पर अगर है तो वो हमेशा चलते रहेगा, चलते रहेगा, चलते रहेगा, उसके वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं आएगा। उस वेलोसिटी पर जो वेलोसिटी इसने इस इंक्लिनेशन पर यहां पर अचीव कर लिया, उसी वेलोसिटी पर ये आगे की ओर चलते रहेगा। समझ गए क्यों? क्योंकि इसको उसी सेम हाइट तक, सेम लेवल तक पहुंचना है। समझ गए? तो यहां पर अगर हम लोग आगे देखें, कहता है कि the unbalanced forces on the marble in this case are zero. यहां पर इस कंडीशन में ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो अनबैलेंस्ड force है मार्बल के ऊपर वो क्या है, एक प्रकार से जीरो है, उसके ऊपर कोई भी एक्स्ट्रा एक्सटर्नल force काम नहीं कर रहा है, नहीं लग रहा है। कहता है कि it thus suggest that an unbalanced force is required to change the motion of the marble, but no net force is needed to sustain the uniform motion of the marble.
मतलब यहां पर कहता है कि अगर ये जो मार्बल है या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट है, उस ऑब्जेक्ट को देखें या फिर इस मार्बल की ही बात करें तो इस मार्बल के या फिर किसी भी ऑब्जेक्ट के motion को चेंज करने के लिए हमें क्या चाहिए? अनबैलेंस्ड force चाहिए। मतलब एक प्रकार से एक्सटर्नल force चाहिए। एक्सटर्नल force मतलब वो मार्बल ट्रैवल कर रहा है, वो जो, अ, बॉल है वो ट्रैवल कर रहा है, उसके अलावा कोई बाहर से, जैसे मैं जाकर के उसको बॉल को रोक दूं या कुछ ऑब्स्टेकल आ जाए, कोई पत्थर रोक दे या कुछ रोक दे, कुछ बाहर का चीज उसको force लगा दे उसके ऊपर, तभी एक प्रकार से वहां पर motion में चेंज आएगा। अगर हम लोग बाहर से नेट force नहीं लगाते हैं, अगर हम लोग बाहर से कोई एक्सटर्नल force नहीं लगाते हैं, तो उस बॉल के motion में कोई चेंज नहीं आएगा, वो अपने motion को कंटिन्यू करेगा। मतलब कि यूनिफॉर्म motion को कंटिन्यू करने के लिए हमें एक्सटर्नल force की जरूरत नहीं होती है, वो खुद ब खुद वो यूनिफॉर्म motion में रहता है अगर किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर बैलेंस्ड force लग रहा है तब। ठीक है, आगे कहता है कि in practical situations it is difficult to achieve a zero unbalanced force. ये बिल्कुल सही बात है भाई, हम लोगों के आसपास के जिंदगी में जो सिचुएशन है, यहां पर अनबैलेंस्ड force को अचीव करना, जीरो अनबैलेंस्ड force को अचीव करना एक तरीके से इंपॉसिबल है, क्योंकि अगर तुम अपने आसपास ही देखो तो किसी ना किसी प्रकार का force हर ऑब्जेक्ट के ऊपर लग रहा है। जैसे मैं यहां पर खड़ा हूं तो मेरे ऊपर ग्रेविटेशनल force लग रहा है, फ्रिक्शनल force भी लग रहा है, एयर का रेजिस्टेंस भी लग रहा है, और भी तरीके के फोर्सेस यहां पर काम करते रहते हैं। और यहां पर भी वही चीज लिखा हुआ है कि यहां पर क्या कहता है कि it is difficult to achieve a zero unbalanced force, this is because of the presence of the frictional force acting opposite to the direction of motion. कि भाई जहां पर भी motion होगा वहां पर हमें क्या देखने को मिलेगा? फ्रिक्शनल force देखने को मिलेगा, जो कि हमेशा motion को अपोज करेगा। ये एक प्रकार का क्या होगा? हमारा अनबैलेंस्ड force होगा। मतलब कि आप कहीं पर भी motion कर ले, वहां पर आपको एकदम परफेक्ट बैलेंस्ड force क्रिएट करना पॉसिबल नहीं है। हमेशा किसी ना किसी तरीके से अनबैलेंस्ड force वहां पर होगा, और ये नॉर्मल कंडीशन में हमारे नॉर्मल लाइफ में होता ही है। ठीक है, कहता है कि thus in practice the marble stops after travelling some distance. इसीलिए हम देखते हैं कि जब हम रियलिटी में ये एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करते हैं जो गैलीलियो ने किया, तो हमारा ये एक्सपेरिमेंट वैसा नहीं होता है कि जैसा इन्होंने कहा था। क्यों? क्योंकि जब हम मार्बल ड्रॉप करते हैं तो वहां पर फ्रिक्शनल force लगता है और उसकी वजह से सेम हाइट तक मार्बल जाता नहीं है स्लोप पर। उसी प्रकार से मार्बल को ड्रॉप करे, अगर हॉरिजॉन्टल प्लेन दूसरी तरफ कर दिया है तो वो इनफाइनाइट डिस्टेंस तक नहीं जाएगा क्योंकि वहां पर फ्रिक्शनल force लग रहा है, उसके अलावा और भी फोर्सेस लग रहे हैं। तो यहां पर बात क्या है? बात है कि बैलेंस्ड force यहां पर नहीं होता है क्रिएट, जिस वजह से उस मार्बल के ऊपर force लगता है और वो कुछ समय के बाद जाकर के रुक जाता है। कहता है कि the effect of frictional force may be minimised, यानी कि देखिए फ्रिक्शनल force को हम पूरी तरीके से खत्म नहीं कर सकते हैं, लेकिन फ्रिक्शनल force के अफेक्ट को हम लोग बहुत हद तक कम कर सकते हैं। कैसे कम कर सकते हैं? तो उसके लिए हम लोग स्मूथ मार्बल ले सकते हैं, स्मूथ प्लेन ले सकते हैं, लुब्रिकेंट का यूज कर सकते हैं। इन सबसे फ्रिक्शनल force को कम किया जा सकता है, लेकिन पूरी तरीके से खत्म नहीं किया जा सकता है। अब यहां पर ये सब बातें जो थे गैलीलियो साहब अपने जमाने में करके गए थे, उनके जमाने के काफी दिनों के बाद आए एक साइंटिस्ट जिनका नाम था इसाक न्यूटन। अब ये जब आते हैं तो ये इस गैलीलियो के आइडियाज को पढ़ते हैं, उनके सारे एक्सपेरिमेंट को देखते हैं, पढ़ते हैं, और उन सबको अच्छी तरीके से पढ़ने के बाद वो force और motion से जुड़े हुए क्या करते हैं, लॉ देते हैं। तीन फंडामेंटल लॉज देते हैं कि भाई दुनिया में, यूनिवर्स में कहीं पर भी motion होगा तो ये लॉज के हिसाब से ही motion होगा और motion इसी लॉज के ऊपर बेस्ड होगा। ठीक है, कहता है कि these three laws are known as Newton's law of motion. The first law of motion is stated as. तो ये जो तीनों लॉज हैं इनको हम लोग कहते हैं Newton's law of motion. उनमें से पहला लॉ यहां पर लिखा गया है। पहला लॉ यहां पर क्या कहता है? कहता है कि an object remains in a state of rest और of uniform motion in a straight line unless compelled to change that state by an applied force. मतलब यहां पर यह है कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो है अगर वो रेस्ट के कंडीशन में है तो वो हमेशा के लिए चाहेगा कि वो रेस्ट के कंडीशन में रहे, और अगर वो यूनिफॉर्म motion में है स्ट्रेट लाइन में तो वो हमेशा चाहेगा कि अपने यूनिफॉर्म motion को मेंटेन करके रखे स्ट्रेट लाइन में, जब तक कि उसके ऊपर बाहर से force ना लगाया जाए। मतलब यहां पर जैसा हमने एक्सपेरिमेंट देखा था वही बात यहां पर कर दी गई। जो बैलेंस्ड force अनबैलेंस्ड force की बात हमने पढ़ी थी वही बात यहां पर कर दिया गया कि अगर किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्सटर्नल force नहीं लगता है, यानी कि कोई अनबैलेंस्ड force काम नहीं करता है, तो वो अपने स्टेट of motion को हमेशा के लिए बरकरार रखता है। अगर वो रेस्ट में है तो हमेशा के लिए वो रेस्ट में रहेगा, और अगर वो यूनिफॉर्म motion में है तो वो हमेशा के लिए यूनिफॉर्म motion में रहेगा। और यही है हमारा फर्स्ट लॉ of motion. अब ये जो लॉ of motion है इसको सिंप्लीफाई करने के लिए अगर हम लोग समझें तो सिंपली यहां पर यह कहता है कि all objects resist a change in their state of motion. दुनिया के जितने भी ऑब्जेक्ट हैं वो अपने motion को अपने स्टेट ऑफ motion को चेंज नहीं करना चाहते हैं, उस चेंज को अपोज करते हैं। कैसे अपोज करते हैं तो एग्जाम्पल कुछ हम लोग देखेंगे, लेकिन यहां एक दो लाइन देख लेते हैं क्या कहता है। कहता है कि in a qualitative way the tendency of undisturbed object to stay at rest और to keep moving with the same velocity is called inertia. अब यहां पर आ गया एक टर्म, एक प्रॉपर्टी ऑब्जेक्ट का, ये प्रॉपर्टी है इनर्शिया। इनर्शिया क्या है भाई? इनर्शिया एक तरीके से प्रॉपर्टी है। इनर्शिया क्या है? प्रॉपर्टी है ऑब्जेक्ट की, ठीक है। अब ये इनर्शिया क्या प्रॉपर्टी है भाई? ये एक तरीके से कहता है इस प्रॉपर्टी के अनुसार कि जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो अपने स्टेट ऑफ motion को चेंज करने से रोकते हैं या फिर उसको अपोज करते हैं, ठीक है। अब यहां पर देखिए इस इनर्शिया को अभी हम लोग और डिटेल में बात करने वाले हैं, तो उसको आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। कहता है कि this is why the first law of motion is also known as the law of inertia. तो ये जो फर्स्ट लॉ of motion है इसको हम लोग लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। अब यहां पर आगे देखें तो आगे कहता है कि certain experiences that we come across while travelling in a motor car can be explained on the basis of law of inertia. अब यहां पर देखिए लॉ ऑफ इनर्शिया के आधार पर, यानी फर्स्ट लॉ of motion के आधार पर हम लोग अपने आसपास के बहुत सारे एक्टिविटीज को एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग मोटर कार में या फिर ट्रेन में या फिर बस में ट्रैवल करते हैं तो उस समय हम लोगों को कुछ फीलिंग्स होते हैं, कुछ एक्टिविटीज होते हैं जो कि यहां से एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे कि यहां पर कहता है कि मान लो कोई गाड़ी चल रही है और गाड़ी चल रही है, उसमें ड्राइवर क्या करता है, ब्रेक अप्लाई कर देता है और उस कंडीशन में गाड़ी जो है वो रुक जाता है या फिर रुकने लगता है। लेकिन गाड़ी के अंदर हम बैठे हुए हैं, हमारा शरीर है और हमारा शरीर क्या है, एक ऑब्जेक्ट है और हमारा शरीर क्या चाहता है कि हम अपने स्टेट ऑफ motion को बरकरार रखें। मतलब कि अगर गाड़ी 60 के स्पीड पर चल रहा है तो हमारा शरीर चाहेगा कि हम 60 के स्पीड पर चलते रहें। इसीलिए आप देखते हैं कि जब भी गाड़ी में, चलती गाड़ी में ब्रेक मारा जाता है तो हम लोग आगे की ओर गिरने लगते हैं। क्यों? क्योंकि भाई रुकी तो गाड़ी ना है, हमारा शरीर क्या है, हमारा शरीर चाहता है कि हम जो हैं वो उसी स्टेट ऑफ motion में चलते रहें, इसीलिए हम आगे की ओर गिरते हैं। इसी प्रकार से जब कोई गाड़ी खड़ी है, हम गाड़ी में बैठे हुए हैं और अचानक से गाड़ी आगे की ओर बढ़ती है तो हम पीछे की ओर ऐसे गिरने लगते हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग रेस्ट में थे और हमारा शरीर भी रेस्ट में था। जब गाड़ी आगे बढ़ी तो हमारा शरीर चाहता है कि हम क्या करें, रेस्ट में ही रहें। इस वजह से यहां पर इस प्रकार के फीलिंग्स हमको देखने को मिलते हैं। यही चीज कहता है कि until the driver applies a braking force to stop the motor car with the application of brakes the car slows down but our body tends to continue in the same state of motion because of its inertia.
इनर्शिया की वजह से, ठीक है। कहता है कि sudden application of brakes may thus cause injury to us by the impact impact और collision with the panels in front. मतलब कि जब भी अचानक ब्रेक मारा जाता है तो हम आगे के गाड़ी के आगे के पैनल से या कुछ पार्ट से टकरा सकते हैं और हमको इंजरी भी हो सकती है। तो आइए इसको जरा से हम लोग एग्जाम्पल से देख लेते हैं, तस्वीर देख लेते हैं, ताकि हम इन चीजों को अच्छी तरीके से समझ सके। वैसे कोई खास टफ चीज नहीं है, आसानी से आप इसको क्लियर कर सकते हैं। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो ये जैसे उदाहरण है, यहां पर गाड़ी आई, गाड़ी टकराया, गाड़ी टकराया, ये आदमी आगे की ओर क्यों चला गया, ये आगे आगे की ओर क्यों उड़ गया? उड़ गया इसलिए क्योंकि जब इस कार का यहां पर इस दीवार के साथ एक्सीडेंट हुआ तो ये कार न रेस्ट में आ गया अचानक से, लेकिन ये जो आदमी है ये इस गाड़ी में बैठा हुआ है, इसका बॉडी चाहता है कि हम अपने स्टेट ऑफ मोशन को बरकरार रखें, इसलिए ये एक्सीडेंट के बाद आगे की ओर चला जाता है। अब यहां पर एक और उदाहरण देखें, दूसरा उदाहरण देखें तो यहां पर अगर देखिए तो यहां पर क्या है, यहां पर कुछ बॉल्स रखे हुए हैं और यहां पर एक कार्टून लेयर के ऊपर रखे हुए हैं। जब उस कार्टून लेयर को खींचा जाता है तो बॉल नीचे गिर जाता है। क्यों गिरता है भाई? क्योंकि कार्टून ना आगे गया, ये जो बॉल थे ये बॉल अपने स्टेट ऑफ मोशन को यानी कि स्टेट ऑफ रेस्ट को बरकरार रखना चाहते हैं और ये नीचे आ जाते हैं, ये कार्टून के साथ या फिर कार्डबोर्ड के साथ आगे की ओर नहीं जाते हैं। इसी प्रकार से यहां पर देखिए, यहां पर क्या है, एक सिक्का रखा गया है एक ग्लास के ऊपर, एक कार्डबोर्ड के ऊपर। जब हम लोग इस पेपर को या फिर कार्डबोर्ड को खींचते हैं तो वो कॉइन जो है वो अपने इनर्शिया को मेंटेन करना चाहता है, अपने स्टेट ऑफ मोशन को मेंटेन करना चाहता है और वो आगे नहीं जाता बल्कि उसी पोजीशन पर नीचे आ जाता है। इसी प्रकार से देखें तो यहां पर ये देखिए एक्सीडेंट, यहां पर क्या हुआ, ये बस है, बस में लोग बैठे हुए हैं। अब बस में लोग बैठे हुए हैं, अचानक से बस वाला ब्रेक मार देता है। अब ये जो आदमी यहां पर बैठा हुआ था उड़ करके यहां पर आ गया। क्यों? क्योंकि भाई ब्रेक तो बस ने लगाया ना, बस तो रुक गया, लेकिन इस आदमी का जो शरीर है वो चाहता है कि अपने स्टेट ऑफ मोशन को हम लोग बरकरार रखें। 60 के स्पीड पर चल रहे हैं तो हमेशा 60 के स्पीड पर चलते रहें, इसलिए ये आगे की ओर देखिए यहां उड़ करके आ गया। इस प्रकार की चीजें आपको उदाहरण में के रूप में मिल जाती हैं जो कि आपके आसपास होते रहती हैं। इसी प्रकार से ये देखिए यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर एक ट्रेन है या फिर बस है, एक आदमी खड़ा है, यहां पर इस बस के द्वारा ब्रेक लगाया जाता है तो ये पैर जो है बस के कांटेक्ट में है, लेकिन ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ये तो हवा में झूल रहा है। जब ब्रेक लगता है तो ये तो पैर कांटेक्ट में रहता है तो एक तरीके से बस के साथ ही रुकता है, लेकिन ऊपर वाला जो हिस्सा है शरीर का वो अपने स्टेट ऑफ मोशन को बरकरार रखना चाहता है, इसलिए ये हिस्सा आगे की ओर झुक जाता है। तो ये चीज तो आप हमेशा ही देखते होंगे जब भी आप बस में या फिर कार वगैरह में ट्रेवल करते होंगे।
इसी प्रकार से यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर क्या हो रहा है, एक बस है जो कि खड़ा है। अब ये बस अचानक से चलने लगा तो यहां पर ये पैर आगे चला गया, लेकिन बॉडी का जो अपर पार्ट है ये पीछे की ओर झुक गया। जब भी गाड़ी अचानक से चलता है तो हम लोग ऐसे हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि यहां पर हमारा जो अपर पार्ट है बॉडी का, ये अपने स्टेट ऑफ मोशन यानी कि रेस्ट के स्टेट को मेंटेन करना चाहता है। इस वजह से यहां पर ये क्या हो जाता है, ये अपने पोजीशन को यहां पर मेंटेन करता है, मतलब कि अपने स्टेट ऑफ मोशन को मेंटेन करता है। ठीक है, अब यहां पर देखें तो आगे यही बातें क्या कही गई हैं, कहता है कि safety belts are worn to prevent such accident. तो गाड़ियों में सीट बेल्ट वगैरह होते हैं, क्यों होते हैं? इसी प्रकार के इंजुरी से बचाने के लिए कि जब अचानक से ब्रेक लगे तो आप आगे की ओर ना टकरा जाएं या फिर और भी तरीके के प्रॉब्लम इंजुरी आपको ना हो। कहता है आगे, An opposite experience is encountered when we are standing in a bus and bus begin to move suddenly. वही बात जो अभी तुरंत मैंने आपको एग्जांपल दिखाया कि जब अगर बस खड़ा है और बस खड़ा है और अचानक से बस चलने लगता है तो हमें क्या फील होता है, यहां पर हमें इस कंडीशन, ये चीज हमें फील होता है कि पैर हमारा आगे की ओर जाता है और हमारा बॉडी जो है वो पीछे की ओर झुकने लगता है। क्यों? क्योंकि हमारा अपर पार्ट बॉडी का अपने स्टेट ऑफ मोशन को बरकरार रखना चाहता है। अब इसके बाद आगे कहता है कि now we tend, tend to fall backward. वही बात है, कहता है कि this is because the sudden start of the bus brings motion to the bus as well as to our feet in, in contact with the floor of the bus, but the rest of our body opposes this motion because of its inertia. हमारा शरीर का बाकी हिस्सा पैर के अलावा, पैर क्योंकि बस के कांटेक्ट में है तो वो भी बस के साथ आगे बढ़ जाता है, लेकिन हमारा शरीर का बाकी हिस्सा अपने इनर्शिया के कारण क्या करता है, इस मोशन को अपोज करता है। ठीक है, आगे यहां पर आगे कहता है एग्जाम्पल कि भाई देखो एक और उदाहरण कि भाई हम लोग जब कार में चलते हैं या फिर बस में ट्रैवल करते हैं और हम लोग बस में कार में जब टर्न लेते हैं तो हम बाहर की ओर ऐसे क्यों जाने लगते हैं? जैसे हम लोग ऐसे सीधे रास्ते पर जा रहे हैं और बस ऐसे टर्न ले लेता है तो हम लोग इस तरफ उल्टे साइड यानी कि कर्व के बाहर की ओर गिरने क्यों लगते हैं, हम हमारा शरीर उधर क्यों जाने लगता है? क्यों? क्योंकि हम लोग चल रहे थे मोशन में, भाई मोशन में थे, स्टेट ऑफ मोशन में थे, और स्टेट ऑफ मोशन में थे तो हमारा बॉडी क्या चाहता है, यूनिफॉर्म मोशन में रहना चाहता है, स्ट्रेट लाइन में। तो जब भी हम वेलोसिटी में चेंज करते हैं, मतलब कि या तो डायरेक्शन में भी चेंज करते हैं या फिर स्पीड में चेंज करते हैं, तो हमारा बॉडी उसको अपोज करता है। मतलब दुनिया का कोई भी ऑब्जेक्ट उस चेंज को अपोज करता है। तो जब हम लोग कर्व पर एक प्रकार से हमारी गाड़ी मुड़ती है तो हम बाहर की ओर गिरने लगते हैं, क्योंकि हमारा बॉडी चाहता है कि हम लोग क्या करें, स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करें, स्ट्रेट लाइन में चलते रहें। तो ये चीज आपको गाड़ियों में, बस में हमेशा फील होता रहता होगा। अब ये तो हमारा तस्वीर जो मैं यहां पर आपको दिखा रहा हूं ये उतना परफेक्ट नहीं है, लेकिन ये एक तरीके से यही चीज है कि जैसे ये गाड़ियां जो हैं ये जा रही थी, ये कर्व पर आई तो इस तरफ आ गई। क्यों? क्योंकि यह अपने motion, state of motion, straight line में स्टेट ऑफ motion को बरकरार रखना चाहती थी। ये तो कार्टून है इसलिए ऐसा दिख रहा है, लेकिन जब हम गाड़ियों में होते हैं, जब गाड़ी इधर मुड़ती है तो हम इस तरफ के ऐसे झुक जाते हैं, जब गाड़ी इधर मुड़ती है तो हम इस तरफ ऐसे झुक जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा शरीर या फिर दुनिया का कोई भी ऑब्जेक्ट अपने स्टेट ऑफ motion को बरकरार रखना चाहता है, उसमें चेंज नहीं करना चाहता है। समझ गए? यही चीज यहां पर कहता है कि when a motor car makes a sharp turn at high speed, we tend to get thrown to one side. This can again be explained on the basis of the law of inertia. We tend to continue in our straight line motion when an unbalanced force is applied by the engine to change the direction of motion of the motor car. We slip to the one side of seat due to inertia of our body. अपने शरीर के इनर्शिया के कारण हम एक साइड में, एक कोने में चले जाते हैं और हम बाहर की ओर इस प्रकार से गिरने लगते हैं। अब यहां पर आगे क्या कहता है? आगे कहता है कि the fact that a body will remain at rest unless acted upon by an unbalanced force can be illustrated to the through the following example. एक एग्जांपल है कि भाई देखो, हमारा बॉडी जो है या फिर दुनिया का कोई भी ऑब्जेक्ट है, वो रेस्ट में अगर है तो वो रेस्ट में ही रहना चाहता है। ये हम कैसे प्रूफ करेंगे? तो ये चीज यहां पर है कि भाई जब तक उस पर अनबैलेंस्ड force ना लगाया जाए उसका स्टेट ऑफ motion चेंज नहीं होगा। तो वो चीज यहां पर एक्सपेरिमेंट है। क्या एक्सपेरिमेंट है यहां पर? कैरम का उदाहरण है। कैरम आप सभी खेलते होंगे, नहीं खेला होगा तो आपने देखा जरूर होगा कि यहां पर क्या होता है। ये स्ट्राइकर है, इस स्ट्राइकर से जब हम लोग यहां पर हिट करते हैं तो यहां पर कई सारे लेयर्स में हम लोग क्या करते हैं, यहां पर गोटियों को रख देते हैं। उसमें से जब स्ट्राइकर से हिट किया जाता है तो ये जो गोटी है उसमें से एक गोटी केवल बाहर जाता है, बाकी सब नीचे आकर के उसकी जगह पर बैठ जाते हैं। ये क्यों होता है? क्योंकि जिस गोटी को, जिस इस कॉइन को हमने हिट किया उसमें सिर्फ motion में चेंज आया, बाकी जितने भी हमारे गोटियां थे वो सब अपने स्टेट ऑफ motion को बरकरार रखते हैं, यानी कि रेस्ट में थे और रेस्ट में ही रहते हैं, वो, वो वहां पर नीचे आकर के बैठ जाते हैं। ठीक है, अब इसके बाद दूसरा एग्जाम्पल है। दूसरे एग्जाम्पल में यहां पर आपको क्या करना है, वही ग्लास वाला उदाहरण मैंने आपको इसकी वीडियो दिखाई थी कि यहां पर ग्लास के ऊपर एक कार्ड रख देना है, कार्ड पर पांच रुपए का कॉइन रख देना है और यहां पर आपको क्या करना है, इस कार्ड को हिट करना है कि कार्ड उड़ जाए। तो यहां पर क्या होगा, कॉइन क्या कार्ड के साथ उड़ जाएगा क्या? जी नहीं, बल्कि वो कॉइन यहां पर आकर के ग्लास में गिर जाएगा। तो यहां पर ये अगर मैं दिखा दूं तो काफी इजी है, कुछ खास है नहीं इसमें। तो यहां पर ये देखिए, यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर ग्लास है, कार्ड रखा गया, ऊपर में कॉइन रखा हुआ है। हम जैसे ही कार्ड को खींचते हैं, कॉइन यहां पर नीचे यहां देखिए आकर के गिर जाता है। कॉइन इसके साथ उड़ करके नहीं गया। क्यों? क्योंकि ये जो कॉइन है ये क्या कर रहा है? अपने स्टेट ऑफ motion में चेंज को अपोज कर रहा है, यानी कि वो रेस्ट में है और वो रेस्ट में ही रहना चाहता है, इसलिए वो क्या करता है? नीचे आ जाता है। वो अपने पोजीशन में, सॉरी, स्टेट ऑफ motion में चेंज नहीं करता है। ठीक है, अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या बातें की गई हैं भाई? आगे यहां पर अब टॉपिक है हमारा इनर्शिया एंड मास। इनर्शिया की बात करेंगे और उसका मास के साथ रिलेशन की हम लोग बात करेंगे। कहता है कि all the examples and activities given so far illustrate that there is a resistance offered by an object to change its state of motion. If it is at rest, it tends to remain at rest. If it is moving, it tends to keep moving. This property of an object is called inertia. तो इनर्शिया क्या है सबसे पहले समझते हैं। इनर्शिया किसी भी ऑब्जेक्ट की एक प्रॉपर्टी होती है। कैसी प्रॉपर्टी? एक ऐसी प्रॉपर्टी जिसके तहत कोई भी ऑब्जेक्ट जो है अपने चेंज ऑफ motion को अपोज करता है, समझ गए, रेजिस्ट करता है। यही चीज कहता है कि there is a resistance offered by an object to change its state of motion. मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट में है तो वो चाहेगा कि हम भैया रेस्ट में ही रहें, हमको कोई छेड़छाड़ ना करे, हमको कोई दौड़ाने का काम ना करे। अगर कोई ऑब्जेक्ट motion में है, यूनिफॉर्म motion में, तो वो चाहेगा कि वो यूनिफॉर्म motion में ही रहे, उसको कोई रोकने की कोशिश ना करे या फिर उसकी स्पीड को कम ज्यादा करने की कोशिश ना करे। वो हमेशा क्या रहेगा, अपने यूनिफॉर्म motion को कंटिन्यू करेगा। और ये जो प्रॉपर्टी है जिसके तहत कोई भी ऑब्जेक्ट अपने स्टेट ऑफ motion को के चेंज को अपोज करता है, यही प्रॉपर्टी हमारा इनर्शिया कहलाता है। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि do all bodies have the same inertia. यहां पर बात है कि भाई इनर्शिया मतलब क्या, एक ऐसी प्रॉपर्टी जिसके तहत ऑब्जेक्ट क्या करता है, अपने change in state of motion को अपोज करता है। मतलब कोई ऑब्जेक्ट अगर 10 किलोमीटर पर आवर से स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल कर रहा है तो वो चाहेगा हमेशा कि हम 10 किलोमीटर पर आवर से स्ट्रेट लाइन में ही ट्रैवल करें, हम कम ज्यादा नहीं करेंगे। और कोई कम ज्यादा करने की कोशिश करेगा तो हम उसके साथ टकराएंगे, मतलब एक तरीके से रेजिस्टेंस करेंगे। तो ये रेजिस्टेंस करने की प्रॉपर्टी ही इनर्शिया कहलाती है। ठीक है, अब यहां पर बात है कि दुनिया में अलग-अलग ऑब्जेक्ट हैं, बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं। क्या सभी ऑब्जेक्ट बराबर इनर्शिया शो करते हैं? मतलब कि क्या सभी ऑब्जेक्ट बराबर रेजिस्टेंस शो करते हैं, बराबर अपोजिशन शो करते हैं जब उनके स्टेट ऑफ motion को चेंज करने की कोशिश होती है? तो आंसर है नहीं। इसका सबसे अच्छा उदाहरण सिंपल सा बात है, आपकी किताब में ही दिया गया है कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक खाली कार्टून बॉक्स लेते हैं, कार्टून लेते हैं, खाली कार्टून बॉक्स, उसको अगर हम लोग धक्का दें तो हम लोग उसके स्टेट ऑफ motion को आसानी से चेंज कर सकते हैं, ऐसे चेंज कर सकते हैं। बस थोड़ा सा पुश करो, वो रेस्ट में था और वो तुरंत motion में आ जाएगा। motion में अगर चल रहा है तो उसको रोक दो, तुरंत रुक जाएगा। इसी प्रकार से फुटबॉल होता है, फुटबॉल रेस्ट में है, उसको जोर से किक करो, बहुत दूर चला जाएगा, बहुत हाई स्पीड वो अचीव कर लेगा। अगर बहुत स्पीड से फुटबॉल आ रहा है तो थोड़ा सा force लगाओ और आपका फुटबॉल क्या कर जाएगा, रुक जाएगा। मतलब कि आसानी से हम लोग स्टेट ऑफ motion को चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर इनकी जगह पर हम लोग कुछ भारी ले लें, जैसे कि वो जो कार्टून बॉक्स है, कार्टून बॉक्स में अगर हम लोग किताबें भर दें, किताबें छोड़ो, अगर उसमें हम लोग पत्थर भर देते हैं तो क्या उस कार्टून बॉक्स को हम लोग बहुत आसानी से मूव करा सकते हैं, स्टेट ऑफ motion को चेंज कर सकते हैं? नहीं चेंज कर सकते हैं। इसी प्रकार से फुटबॉल की जगह पर उतना ही साइज का अगर हम लोहे का बॉल ले लें या फिर पत्थर का बॉल ले लें, तो क्या उसके स्टेट ऑफ motion को हम लोग उतनी आसानी से चेंज कर सकते हैं कि किक मारेंगे और स्टील का बॉल उड़ने लगेगा हवा में और 100 की स्पीड से जाने लगेगा? होगा क्या? नहीं होगा। इसी के कंपैरिजन में अगर तुम देखो, अगर कोई तुम्हारे सामने ट्रक है, लोडेड ट्रक है या फिर कोई ट्रेन है, उसके ऊपर तुम बहुत force लगाओ ताकत से शरीर से, तो क्या तुम उसके स्टेट ऑफ motion को चेंज कर सकते हो? नहीं चेंज कर सकते। तो यहां पर क्या समझ में आया? यहां पर यह समझ में आया कि अलग-अलग जो ऑब्जेक्ट होते हैं उनका इनर्शिया अलग-अलग होता है। मतलब कि अलग-अलग ऑब्जेक्ट अलग-अलग रेजिस्टेंस शो करते हैं change of state of motion के खिलाफ। मतलब जो हल्का ऑब्जेक्ट है, जिसका मास कम है, वो कम रेजिस्टेंस शो करेगा, और जिसका मास ज्यादा है वो ज्यादा रेजिस्टेंस शो करेगा। इसीलिए हम कार्टून को, एक खाली कार्टून को आसानी से स्टेट ऑफ motion को चेंज कर सकते हैं, लेकिन वहीं एक भरे हुए कार्टून के स्टेट ऑफ motion को चेंज करना मुश्किल होता है। क्यों? क्योंकि मास का अंतर है। सीधा सीधा मतलब क्या है, इनर्शिया किस चीज से जुड़ा हुआ है? इनर्शिया जुड़ा हुआ है ऑब्जेक्ट के मास के साथ। मास जितना ज्यादा होगा इनर्शिया उतना ज्यादा होगा, मास जितना कम होगा इनर्शिया उतना कम होगा। समझ गए? अब यहां पर देखिए यही चीज उदाहरण, a force that is just enough to cause a small car to pick up large velocity which produce a will produce a negligible change in the motion of train. वही बात है कि भाई देखो कोई कार्टून को हम धक्का दे रहे हैं, ऐसे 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 मार देंगे, कार्टून एकदम दूर चला जाएगा। लेकिन कोई ट्रेन है उसको हम पूरा ताकत लगा के भी धक्का दे देंगे तो उसमें कोई चेंज नहीं आएगा स्टेट ऑफ motion में, <coughs> क्योंकि ट्रेन का इनर्शिया क्या है, ज्यादा है। वो change of state of motion को अपोज ज्यादा ताकत के साथ करता है। ठीक है, कहता है कि this is because in comparison to the cart the train has much lesser tendency to change its state of motion. Accordingly we say that train has more inertia than the cart.
मतलब क्या, ट्रेन में ज्यादा इनर्शिया है, कार्ट में कम इनर्शिया है। क्लियरली हेवियर और more massive object offer larger inertia. Quantitatively the inertia of an object is measured by its mass. मतलब कि ऑब्जेक्ट का मास जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा इनर्शिया होगा, मास जितना कम होगा उतना कम इनर्शिया होगा। मतलब कि जितना भारी ऑब्जेक्ट होगा वो अपने change of state of motion को उतना ज्यादा अपोज करेगा, उतना ज्यादा रेजिस्ट करेगा। जितना भारी ऑब्जेक्ट होगा उसके स्टेट ऑफ motion को चेंज करना उतना मुश्किल होगा, और जितना हल्का ऑब्जेक्ट होगा उसके स्टेट ऑफ motion को चेंज करना उतना ही आसान होगा। ठीक है, अब यहां पर आगे देखें तो इनर्शिया का एक प्रकार से डेफिनेशन दिया है जिसमें इनर्शिया और मास के बीच में रिलेशन बताया है। Inertia is the natural tendency of an object to resist a change in its state of motion और of rest. The mass of an object is measure of its inertia. मतलब जितना मा-, ज्यादा मास उतना ज्यादा इनर्शिया, जितना कम मास उतना कम इनर्शिया। ठीक है, तो इनर्शिया एक प्रकार से क्लियर हो गया। अब यहां पर एक तरीके से मैंने खुद से ये लिखा है, इसको आप चाहें तो लिख सकते हैं। The property of an object to resist change to its state of rate और, uh, state of rest और of uniform motion in a straight line is called its inertia. ठीक है, तो यहां पर आगे देखें तो क्वेश्चंस वगैरह हैं, इनको अगर हम अलग से ncert क्वेश्चन वाला वीडियो करेंगे तो उसमें कर लेंगे। ठीक है, तो आगे हम बढ़ते हैं। आगे हमारे सामने क्या है टॉपिक? टॉपिक है 8.4 सेकेंड लॉ of motion. यानी कि अब हम क्या करेंगे, सेकेंड लॉ of motion की ओर बढ़ते हैं। अब न्यूटन साहब का दूसरा नियम पढ़ते हैं। तो यहां पर कहता है कि the first law of motion indicates that when an unbalanced external force acts on an object its velocity changes. मतलब क्या, फर्स्ट लॉ of motion में हमने अभी तक क्या पढ़ा? हमने पढ़ा कि जब किसी भी ऑब्जेक्ट पर एक अनबैलेंस्ड force काम करता है, एक्सटर्नल force काम करता है, तब उस ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी चेंज करता है। मतलब कि उसके स्टेट ऑफ motion में चेंज आता है, यानी कि ऑब्जेक्ट जो है उसमें एक्सेलरेशन आता है। तो आपको यह तो पता है कि भाई वेलोसिटी में चेंज मतलब क्या, मतलब एक्सेलरेशन की बात हो रही है। तो यहां पर कहता है कि we would now like to study how the acceleration of an object depend on the force applied to it and how we measure a force. मतलब अब यहां पर सेकेंड लॉ of motion में हम क्या समझेंगे, हम समझेंगे कि किसी भी ऑब्जेक्ट के जो वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, मतलब कि जो उसमें एक्सेलरेशन आ रहा है उसमें और जो force लग रहा है ऑब्जेक्ट के ऊपर, उन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है। मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर हम लोग force लगाते हैं तो उसका वेलोसिटी किस प्रकार से चेंज होता है, इनके बीच में हम रिलेशन यहां पर समझेंगे और साथ में force को कैसे यहां पर हम लोग कैलकुलेट करते हैं ये भी देखेंगे। कहता है कि let us recount some observation from our everyday life.
हम लोग आसपास के चीजों का एग्जाम्पल देखेंगे जिससे आपको समझने में आसानी होगी। जैसे यहां पर एग्जाम्पल के लिए कहता है कि टेबल टेनिस का गेम आपने देखा होगा। टेबल टेनिस जो गेम होता है उसमें एक प्रकार से टेनिस जैसा ही खेला जाता है, लेकिन टेबल पर खेला जाता है, आपने देखा होगा, ठीक है। तो यहां पर टेबल टेनिस का जो बॉल है वो अगर प्लेयर को हिट कर दे तो उसको किसी भी प्रकार से चोट नहीं लगेगा। मतलब कि टेबल टेनिस का जो बॉल होता है वो प्लास्टिक का बॉल होता है, बहुत ही हल्का होता है और उसमें बहुत वजन नहीं होता। अगर वो बहुत स्पीड में भी आपको लग जाए, आपको चोट लग जाए तो आपको कुछ नहीं होगा, आपको थोड़ा सा फील होगा, बिल्कुल भी पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। लेकिन उसके कंपैरिजन में अगर क्रिकेट बॉल अगर बहुत स्पीड से ट्रैवल कर रहा है, बहुत फास्ट ट्रैवल कर रहा है और वो अगर किसी पर्सन को हिट कर देता है तो उससे उसको डैमेज हो सकता है, मतलब हर्ट हो सकता है, बहुत सीरियस इंजुरी हो सकती है। आप क्रिकेट जो खेलते हैं टेनिस बॉल से, उसकी बात यहां पर नहीं हो रही है। यहां पर बात हो रही है जो रियल ड्यूज बॉल से क्रिकेट खेला जाता है, जिससे इंडियन टीम, जो इंटरनेशनल मैचेस होते हैं, उस क्रिकेट बॉल की बात हो रही है। और वो बहुत ही हैवी होता है और उससे बहुत ज्यादा चोट लगता है। बहुत सारे क्रिकेटर्स जो हैं वो हॉस्पिटल में भर्ती हो चुके हैं चोट के कारण। कई क्रिकेटर्स की जान तक जा चुकी है बॉल से चोट लगने की वजह से, समझ गए। तो यहां पर देखिए, एक तरफ एक बॉल है जिससे अगर आपको चोट लगे तो कुछ पता भी नहीं चलेगा, दूसरी तरफ वहीं पर एक गेम का बॉल है जिससे अगर आपको चोट लग जाए तो आपकी जान भी जा सकती है। अब इसी के बाद दूसरा एग्जाम्पल देता है कि अगर कोई ट्रक है, ट्रक अगर खड़ा है शांति से रेस्ट के कंडीशन में है, भाई रोड के किनारे खड़ा है तो किसी को कोई टेंशन नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, आसानी से वो अपना खड़ा रहेगा, को किसी को कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर एक ट्रक चलने लगे, एक ट्रक अगर चल रहा है, अगर वो पांच की स्पीड पर भी चल रहा है, पांच मीटर पर सेकंड की स्पीड पर भी चल रहा है, जितना तेज क्रिकेट बॉल चलता है उतना तेज नहीं चल रहा है, मात्र पांच मीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रहा है, तो इस स्पीड पर भी ये जो ट्रक है ये बहुत ही डेंजरस होता है, किसी व्यक्ति की जान जा सकती है, अगर किसी कार से टकरा जाए तो हेवी एक्सीडेंट हो सकता है, हेवी परेशानी हो सकती है। अब यहां पर ट्रक तो बहुत भारी है, अब हम एक हल्के ऑब्जेक्ट की बात करते हैं। हल्का ऑब्जेक्ट क्या होता है? हल्का ऑब्जेक्ट यहां पर बुलेट की बात कर रहा है, यानी जो बंदूक से गोली चलती है ना, उस गोली की बात की जा रही है कि ये जो गोली है, ये जो बुलेट है, इसका वजन बहुत ही कम होता है, 10 ग्राम, 20 ग्राम, 30 ग्राम का बुलेट होता है। और वो बुलेट जब किसी भी व्यक्ति को हिट करता है, जब उसको बंदूक से चलाया जाता है तो, तो उस व्यक्ति की जान जा सकती है, उस व्यक्ति को सीरियस डैमेज हो सकता है।
तो यहां पर ये जो ऑब्जर्वेशंस आपने देखे, एक तरफ भाई हमने क्या देखा कि एक हल्का ऑब्जेक्ट गोली अगर किसी को लगे तो सीरियस डैमेज हो सकता है, जब वो बहुत फास्ट ट्रेवल करेगा तब। उसी प्रकार से अगर एक ट्रक है, अगर वो बहुत स्लोली भी ट्रैवल करेगा तो किसी व्यक्ति को सीरियस डैमेज कर सकता है। तो यहां पर आप क्या देख रहे हैं, यहां पर है कि जो फोर्स इन ऑब्जेक्ट के द्वारा लगाया जा रहा है, जो ये फोर्स क्रिकेट बॉल के द्वारा लगाया जा रहा है, जो ट्रक के द्वारा फोर्स लगाया जा रहा है इंपैक्ट के दौरान, मतलब जब क्रिकेट बॉल टकराएगा या फिर टेनिस बॉल टकराएगा या फिर हमारा ट्रक टकराएगा, गोली कहीं पर टकराएगी बंदूक से चलने पर, उससे जो इंपैक्ट क्रिएट होगा, मतलब कि वो जो फोर्स अप्लाई करेगा टकराने समय, वो किस चीज से डिपेंड कर रहा है, ऑब्जेक्ट के मास और वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड कर रहा है। कैसे? कैसे? यहां पर सिंपली बात है कि देखो हमने क्या देखा, हमने यहां पर देखा कि ट्रक है, भाई ट्रक क्या है, एक बहुत ही भारी ऑब्जेक्ट है, उसमें मास बहुत ज्यादा है, अगर उसमें हमारा वेलोसिटी लो भी होता है तो भी ये बहुत ही सीरियसली डैमेज कर सकता है। कर सकता है ना कि ट्रक अगर धीरे-धीरे भी चले और उसके सामने कोई पर्सन आ जाए तो बहुत सीरियस डैमेज हो सकता है, किसी कार से ट्रक टकरा जाए तो बहुत सीरियस डैमेज हो सकता है। लेकिन उसके कंपैरिजन में अगर तुम देखो यहां पर हमारा बुलेट है, बुलेट में हम क्या देखते हैं, बुलेट में वेलोसिटी बहुत ज्यादा होता है, वो बहुत तेज गति से ट्रैवल करता है और इसका मास बहुत ही कम है, फिर भी ये बहुत ही सीरियस डैमेज कर देता है। समझ गए? तो एक तरफ हम देख रहे हैं कि एक भारी ऑब्जेक्ट धीरे चले तब भी डैमेज, एक हल्का ऑब्जेक्ट बहुत तेज चले तब भी डैमेज। तो यहां पर बात है कि ये जो ऑब्जेक्ट हैं, जैसे ट्रक हो गया, बुलेट हो गया, या फिर क्रिकेट बॉल हो गया, या फिर कोई भी वस्तु है, उसके द्वारा जो इंपैक्ट क्रिएट किया जाएगा हिट के समय, जब ये चीजें किसी भी चीज से टकराएंगी तो जो इंपैक्ट क्रिएट होगा वो किस चीज के ऊपर डिपेंड करेगा, ऑब्जेक्ट के मास के ऊपर और वेलोसिटी के ऊपर। मास कम है वेलोसिटी ज्यादा है तब भी इंपैक्ट होगा, वेलोसिटी कम है मास ज्यादा है तब भी इंपैक्ट होगा, और दोनों मीडियम में है तब भी इंपैक्ट होगा। मतलब यहां पर सिंपली क्या है, मतलब कि भाई कोई भी ऑब्जेक्ट है, कोई भी ऑब्जेक्ट में यहां पर उसके द्वारा जो फोर्स अप्लाई होगा इंपैक्ट के दौरान, वो किस चीज के ऊपर डिपेंड करता है, एक तो मास के ऊपर डिपेंड करता है ऑब्जेक्ट के, और दूसरा उसके वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि similarly if an object is to be accelerated we know that a greater force is required to give a greater velocity. अब यहां पर कहता है कि यह भी हमें पता है कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को एक्सेलरेट हमें करवाना है, उसका वेलोसिटी चेंज करना है, तो अगर हमें ज्यादा वेलोसिटी चेंज करना है तो हमें ज्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा। अगर कम वेलोसिटी एक्वायर करना है तो हमें कम फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा। मतलब कि सोचो कि एक ठेला है, एक ठेला जो होता है, ठेला है, ठेला को तुम धक्का दे रहे हो। अब ठेले को धक्का दे रहे हो, उस पर सामान भरा हुआ है, तो थोड़ा सा फोर्स लगाओगे तो उसका वेलोसिटी थोड़ा सा इंक्रीज करेगा, और उसको बहुत फोर्स लगाओगे तो उसकी वेलोसिटी उसी हिसाब से बहुत इंक्रीज करेगी। मतलब यहां पर सिंपली तुमको एक चीज समझाया जा रहा है कि भाई यहां पर हमारा मास, ऑब्जेक्ट का मास और ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी किसी ना किसी तरीके से आपस में जुड़ा हुआ होता है और वो ऑब्जेक्ट के एक्सेलरेशन से भी जुड़ा हुआ होता है। तो यहां पर इसके लिए न्यूटन साहब ने क्या किया, न्यूटन साहब ने एक नया हमारा प्रॉपर्टी ही डिफाइन कर दिया, समझ गए, एक सॉरी क्वांटिटी ही डिफाइन कर दिया, जिसको कि इन्होंने क्या कहा, जिसको इन्होंने कहा मोमेंटम। मोमेंटम क्या है भाई, हमारा एक फिजिकल क्वांटिटी है, फिजिकल क्वांटिटी, समझ गए। अब यहां पर इसको हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, इसको निकाल सकते हैं, इसका सिंबल होता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो यहां पर देखिए कहता है कि one such property is property called momentum was introduced by Newton. Newton साहब ने इसके बारे में बताया था, इसको लिखा था, इसको एक्सप्लेन किया था। अब यहां पर न्यूटन, ये जो मोमेंटम है इसको हम लोग डिनोट किस चीज से करते हैं, पी से डिनोट करते हैं। और ये जो मोमेंटम है बहुत ही इजी चीज है, हमें किसी भी ऑब्जेक्ट का मोमेंटम निकालना है तो हम उसके मास और वेलोसिटी को आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं और हमें क्या मिल जाता है, मोमेंटम मिल जाता है। तो मोमेंटम का ये फॉर्मूला है P equal to M V। M मतलब क्या, मास हो गया, V मतलब क्या, ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी हो गया। इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, ऑब्जेक्ट का मोमेंटम मिल जाएगा। तो यहां पर सिंपली अब आप क्या समझिए, कोई भी ऑब्जेक्ट किसी दूसरे ऑब्जेक्ट को हिट करता है तो उससे कितना डैमेज होगा वो उस ऑब्जेक्ट के मोमेंटम पर डिपेंड करता है। मतलब यहां पर यह है कि एक ट्रक है, उसका मास बहुत ज्यादा है, वो दस हजार किलो का है, और वो अगर पांच मीटर पर सेकंड पर भी किसी ऑब्जेक्ट को हिट करे तो बहुत ही सीरियस डैमेज कर सकता है। क्यों? क्योंकि उसका मोमेंटम बहुत ही ज्यादा है, मास इनटू वेलोसिटी। इसी प्रकार से एक बुलेट है, एक बुलेट का वजन बहुत ही कम होता है, दस ग्राम, बीस ग्राम, तीस ग्राम का वजन होता है, और वो जब किसी पर्सन को हिट करता है तो बहुत ही सीरियस डैमेज कर देता है। क्यों? क्योंकि उसका वेलोसिटी बहुत ही ज्यादा है। इसी प्रकार से एक क्रिकेट बॉल है, क्रिकेट बॉल जो है बुलेट की कंपैरिजन में बहुत ही स्लो चलता है और ट्रक की कंपैरिजन में फास्ट चलता है। तो यहां पर जो हमारा क्रिकेट बॉल है इसका मास भी ठीक ठाक है और वेलोसिटी भी ठीक ठाक है, इसलिए इसका मोमेंटम काफी अच्छा होता है और ये जब हिट करता है तो काफी ज्यादा फोर्स को एग्जर्ट करता है। तो यहां पर सिंपली समझिए कि भाई कोई भी ऑब्जेक्ट अगर कहीं पर टकराएगा समझ गए, कहीं हिट करेगा तो उससे जो फोर्स उसके द्वारा अप्लाई होगा ऑब्जेक्ट के मास और वेलोसिटी दोनों के ऊपर डिपेंड करता है, और इसके लिए हम लोग यहां पर मोमेंटम टर्म को यूज करते हैं। अब यहां पर सोचिएगा सर, यहां पर आप, हम लोग पहले से जानते हैं कि ऑब्जेक्ट का मास होता है, वेलोसिटी हो, होता है, और भी चीजें होती हैं, तो भाई ये मोमेंटम नया लिखने का क्या जरूरत था? और ठीक है न्यूटन साहब ने लिख लिया, तो हम लोग यहां पर इसको क्यों पढ़ रहे हैं, क्यों माथा दर्द एक नया क्वांटिटी पढ़ रहे हैं, इसका क्या सिग्निफिकेंस है? तो देखिए ये एग्जाम्पल बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, मैंने पिछले वीडियो में शायद, शायद ये बोला था कि देखिए आप अगर कहीं पर जा रहे हैं, आप जा रहे हैं, आपको एक न्यूज मिलता है कि एक लड़का है, उस लड़के का क्या हो गया, उस लड़के का एक्सीडेंट हो गया। अब एक्सीडेंट भाई कई प्रकार का हो सकता है, थोड़ा सा टच कर गया गाड़ी, या फिर गाड़ी उस बहुत सीरियस इंजुरी हो गया, कई तरीके से एक्सीडेंट को आप लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं। मैंने आपसे बोला कि भाई जो लड़का है उसका एक्सीडेंट हो गया, आपको नहीं पता चला कि भाई एक्सीडेंट कितना सीरियस था, वो एक्सीडेंट छोटा सा था या फिर एक्सीडेंट में उसकी डेथ हो गई या फिर सीरियस इंजुरी हो गया, आपको नहीं पता चला। अब यहां पर एक मैं न्यूज देता हूं कि ये जो लड़का था ना, इसका एक्सीडेंट हुआ किस चीज से, साइकिल से एक्सीडेंट हुआ है, साइकिल ने आको आकर के इसको हिट कर दिया। तो अब लेगा ज्यादा सीरियस एक्सीडेंट नहीं है। क्यों सीरियस नहीं है? क्योंकि यहां पर इस साइकिल का मास बहुत ही कम है। आपको आइडिया लगा कि ओ साइकिल का मास बहुत कम है और साथ में जो साइकिल है ना वो बहुत धीरे-धीरे चलता है, इसलिए यहां पर साइकिल से एक्सीडेंट इसका जो हुआ इसको सीरियस डैमेज नहीं हुआ होगा। लेकिन अगर मैं बोलूं कि नहीं भाई ये एक्सीडेंट साइकिल से नहीं हुआ है, साइकिल की बजाय इस ये एक्सीडेंट हुआ है ट्रक से, तो आप बोलेगा यार बहुत ही सीरियस मैटर है यार, बहुत ही सीरियस एक्सीडेंट हो गया। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि जो ट्रक है उसका मास बहुत ज्यादा होता है और साथ में वो उसकी अगर वेलोसिटी थोड़ी सी भी हो तो भी वो सीरियस डैमेज कर सकता है। इसी प्रकार से मैं बोलूं कि यार इस व्यक्ति को, इस लड़के को एक बाइक ने हिट कर दिया, बोलेगा नहीं बाइक से तो उतना चोट नहीं लगेगा, थोड़ा सा चोट लगेगा। नहीं तो मैं बोलूं कि बाइक जो था ना वो 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर चल रहा था और बाइक वाले ने आके इसको आकर के ठोक दिया। तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर आप क्या देख रहे हैं, यहां पर उदाहरण है कि आपको जब यह न्यूज बताया जाता है कि भाई यहां पर एक्सीडेंट हुआ, तो यहां पर आप इस चीज को कैलकुलेट करते हैं कि ऑब्जेक्ट का मास कितना था, ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी कितना था। तो यहां पर दो ऑब्जेक्ट्स, अलग अलग ऑब्जेक्ट हैं, एक ट्रक है एक बुलेट है, या फिर एक ट्रक है एक कार है, एक कार है एक बाइक है, वो जब किसी भी ऑब्जेक्ट को हिट करेंगे तो उससे कितना इंपैक्ट होगा, दोनों को एक प्रकार से हम कंपेयर कर सकते हैं मोमेंटम का यूज करके। मतलब कि एक बाइक है वो हमारा चल रहा है 100 किलोमीटर पर आवर पर, तो वो भी डेंजरस है। लेकिन एक कार है वो चल रहा है हमारा 50 किलोमीटर पर आवर के ऊपर, तो वो डेंजरस है। लेकिन एक ट्रक है वो 20 किलोमीटर पर आवर पर भी चल रहा है ना, तो वो डेंजरस है। अब यहां पर मोमेंटम हम लोग क्वांटिटी का यूज करके तीनों के द्वारा कितना फोर्स अप्लाई होगा ये कैलकुलेट कर सकते हैं। भले ही इनका मास अलग है, वेलोसिटी अलग है, सब चीज अलग है, तीनों को हम कंपेयर कर सकते हैं। इसी प्रकार से दुनिया का कोई भी ऑब्जेक्ट है उसका कितना इंपैक्ट क्रिएट हो रहा है कहीं पर हिट करने पर, टकराने पर, कुछ होने पर, तो वो चीज यहां पर हम लोग मोमेंटम के जरिए कैलकुलेट कर सकते हैं। इसी प्रकार से आगे आपको पढ़ना होगा काइनेटिक एनर्जी, तो वहां पर मोमेंटम एक प्रकार से उसको भी एक्सप्लेन करने में मदद करता है, और भी तरीके से बहुत यूज होते हैं। तो सिंपली बात है कि भाई यहां पर मोमेंटम क्या होता है एक प्रकार से समझ गए। कोई भी ऑब्जेक्ट जो है उसके पास कितना एनर्जी है, एनर्जी नहीं शब्द सही होगा, लेकिन समझिए, इस समझने के लिए मैं ये शब्द बोल रहा हूं कि भाई कोई व्यक्ति, कोई ऑब्जेक्ट है वो अगर 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है तो उसके पास कितना ताकत है, कितना वो खतरनाक है, ये आइडिया आप लगा सकते हैं मोमेंटम से। समझ गए कि भाई मोमेंटम में हम लोग वेलोसिटी और साथ में यहां पर मास दोनों को इंक्लूड कर लेते हैं। हमें ऑब्जेक्ट का एनर्जी के बारे में आइडिया लग जाता है कि वो कितना सीरियस है, कितना उसके पास ताकत है, कितना इंपैक्ट क्रिएट होगा, ये हम आइडिया लगा सकते हैं। अब मोमेंटम क्या है? एक प्रकार का वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर क्वांटिटी मतलब क्या? मोमेंटम के लिए हम लोगों को मैग्नीट्यूड भी चाहिए होता है और डायरेक्शन भी चाहिए होता है। और मोमेंटम का डायरेक्शन कौन सा होता है? जो कि ऑब्जेक्ट के वेलोसिटी का डायरेक्शन है। मतलब कि इस डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो ऑब्जेक्ट का मोमेंटम का डायरेक्शन भी यही होगा। ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो ऑब्जेक्ट के मोमेंटम का डायरेक्शन भी यही होगा। ऑब्जेक्ट अगर इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो ऑब्जेक्ट के मोमेंटम का डायरेक्शन भी यही होगा। अब यहां पर देखें तो यहां पर मोमेंटम का एसआई यूनिट क्या होता है? किलोग्राम मीटर पर सेकेंड होता है, केजीएमएस होता है। क्यों भाई केजीएमएस क्यों? क्योंकि हमने मास इंटू वेलोसिटी कर दिया, मास का केजी कर दिया और मीटर पर सेकेंड हमने कर दिया किस चीज का? वेलोसिटी का। ये जी, ये हो गया किलोग्राम मीटर पर सेकेंड हमारा मोमेंटम का एसआई यूनिट। आगे कहता है कि since the application of an unbalanced force bring a change in velocity of the object, it is therefore clear that a force also produces a change of momentum.
अब यहां पर कहता है फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन से हम ये देख रहे हैं कि जब किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर अनबैलेंस्ड फोर्स हम लोग लगाते हैं तो भाई वेलोसिटी में चेंज होता है। कोई भी ऑब्जेक्ट के ऊपर हम लोग क्या करेंगे, अगर अनबैलेंस्ड फोर्स लगाएंगे, एक्सटर्नल फोर्स लगाएंगे, तो उस ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी में चेंज होगा। ठीक है भाई, वेलोसिटी में जब चेंज होगा मतलब क्या, मोमेंटम में भी चेंज होगा। कोई ऑब्जेक्ट है, अगर वो खड़ा है अपने पोजीशन पर, शांति से खड़ा है, तो उसका वेलोसिटी क्या है, जीरो है, मतलब कि एमवी का वैल्यू क्या हो गया, जीरो हो गया। अगर हमने किसी ऑब्जेक्ट को क्या किया, अनबैलेंस्ड फोर्स लगाया किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर, और अनबैलेंस्ड फोर्स लगा करके उसका स्पीड क्या हो गया, 10 मीटर पर सेकंड हो गया, तो यहां पर फिर एमवी का वैल्यू भी क्या हो जाएगा, 10 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, और मास मान लो 1 केजी है तो 1 हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पर बात है कि जब किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स लगाया जाता है, अनबैलेंस्ड फोर्स लगाया जाता है, तब उस ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी तो चेंज होता ही है, साथ में उस ऑब्जेक्ट का यहां पर आपका मोमेंटम भी चेंज होता है। ठीक है, अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या एग्जांपल देता है, कहता है कि let us consider a situation in which a car with a dead battery is to be pushed along a straight road to give it a speed of 1 metre per second which is sufficient to start it its engine. इस एग्जांपल को देख लेते हैं, फिर एक दो एग्जांपल मैं भी समझाऊंगा। यहां पर सिंपली कह रहा है कि देखो एक कार है, कार का बैटरी खराब हो चुका है या फिर बैटरी डाउन हो चुका है, वो सेल्फ लेने पर स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो उस कार को स्टार्ट करना है। आपको पता होगा अगर आप कार बाइक वगैरह देखे होंगे अपने आसपास, तो वहां पर जब कार की बैटरी डेड हो जाती है तो कार को धक्का दिया जाता है, कार को कुछ दूर धक्का देने के बाद वो कार स्टार्ट कर ली जाती है, स्टार्ट हो जाता है। तो कहता है कि कार का बैटरी डाउन हो चुका है, कार स्टार्ट नहीं हो रहा है सेल्फ से, इसको कार को धक्का देना है और कितना स्पीड लाना है कार का, 1 मीटर पर सेकेंड। अगर हम लोग कार का स्पीड अचीव कर लेंगे तब वो कार स्टार्ट हो जाएगा धक्का देने की वजह से। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि अगर उस कार पर एक व्यक्ति दो व्यक्ति आकर के ऐसे पुश करते हैं तो क्या वो car 1 metre per second speed achieve कर लेगा क्या? नहीं अचीव करेगा भाई। एक ऐसे धक्का देंगे एक सेकेंड में या फिर एक स्प्लिट ऑफ सेकेंड के लिए, तो वो 1 मीटर पर सेकेंड अचीव नहीं करेगा। लेकिन अगर उसी कार के ऊपर हम लोग कंटिन्यूअस पुश करते रहते हैं, जैसा कि आपने अपने आसपास एग्जांपल देखा भी होगा कि कार को धक्का दे, चलो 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 धक्का दो, जोर से दो, जोर से दो करके थोड़ी देर तक 10 सेकेंड 20 सेकेंड 30 सेकेंड तक हम लोग लगातार धक्का देते हैं, तो धीरे धीरे कार का चक्का घूमना शुरू होता है और धीरे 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 उसका स्पीड क्या होता है, बढ़ने लगता है। समझ गए? तो यहां पर यही चीज कहता है कि but a continuous push over some time result in a gradual acceleration to car to the car to this speed. मतलब कि कुछ देर तक लगातार force लगाने के बाद धीरे धीरे कार का स्पीड इंक्रीज करता है और वो 1 मीटर पर सेकेंड स्पीड को अचीव कर लेता है। ठीक है, कहता है कि it means that the change of momentum of the car is not only determined by the magnitude of the force but also by the time during which the force is exerted. मतलब यहां पर क्या है, हमने अभी देखा कि भाई जितना force लगाएंगे उतना ऑब्जेक्ट का मोमेंटम चेंज होगा। लेकिन यहां पर इस एग्जांपल से आप क्या समझे कि भाई यहां पर बात है कि ऑब्जेक्ट का मोमेंटम में जो चेंज है वो फिर वो सिर्फ और सिर्फ force के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा है कि कितना force हम लोग लगा रहे हैं, वो डिपेंड इस बात पर भी कर रहा है कि हम वो force कितनी देर तक लगा रहे हैं। अगर किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर force हम लोग एक सेकंड के लिए लगाएंगे तो उसका वेलोसिटी में चेंज, मोमेंटम में चेंज थोड़ा सा होगा। लेकिन उसी ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर हम लोग वेलो-, अ, अ, force 10 सेकंड के लिए लगाएं, एक मिनट के लिए लगाएं, एक घंटे के लिए लगाएं, तो उसके मोमेंटम में चेंज बहुत ज्यादा होगा। मतलब जितनी ज्यादा देर तक हम लोग force अप्लाई करेंगे उतनी ज्यादा देर तक हमारा क्या होगा, वेलोसिटी चेंज होगा, मोमेंटम चेंज होगा, उतना ज्यादा चेंज होगा। समझ गए? अब यहां पर आगे कहता है it may also be concluded that the force necessary to change the momentum of an object depends on the time rate at which the momentum is changed. समझ गए? अब यहां पर क्या एक चीज एक्सप्लेन कर रहा है, कह रहा है कि देखो हम लोगों को मोमेंटम चेंज करने के लिए जो force चाहिए कि भाई मोमेंटम ऑब्जेक्ट का चेंज करना है, उसके लिए जो force चाहिए वो इस बात पर डिपेंड करता है कि हर सेकेंड हम लोग कितना मोमेंटम चेंज कर रहे हैं। मतलब, मतलब कि यहां पर कोई ऑब्जेक्ट है, कोई भी ऑब्जेक्ट है, उसका मास मान लो 10 केजी है और उसका, आ, उसका, आ, स्पीड मान लो कि 10 किलोमीटर पर, सॉरी, 10 मीटर पर सेकेंड हमें अचीव करना है। ये हमारा मोमेंटम हमें अचीव करना है, मतलब 100 केजी एमएस हमें अचीव करना है। ये हमारा फाइनल हो गया। ऑब्जेक्ट किस स्टेट, स्टेट में था? जीरो के स्पीड पर था, उसका वेलोसिटी जीरो था, मतलब कि यहां मोमेंटम जीरो था। यहां पर हमें जीरो से इतना, जीरो से 100 केजी मीटर पर सेकंड हमें क्या करना है, मोमेंटम अचीव करना है। तो यहां पर जो force हमें लगाना होगा इस, अ, मोमेंटम को चेंज करने के लिए, वो किस बात पर डिपेंड करेगा कि किस रेट से हम लोग मोमेंटम चेंज कर रहे हैं। अगर हमें ये चेंज करना है एक सेकंड में कि भाई एक सेकंड में हम लोग क्या करेंगे, अपने ऑब्जेक्ट को 10 मीटर पर सेकंड के स्पीड पर ले जाएंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, ज्यादा force लगाएंगे। ज्यादा force लगाएंगे तब हम लोग एक सेकंड में ये मोमेंटम अचीव कर सकते हैं।
लेकिन बोलेंगे नहीं भाई 10 सेकंड में अचीव हो जाए ना तो ठीक है, हर सेकंड थोड़ा थोड़ा हम लोग क्या करेंगे, मोमेंटम इंक्रीज करेंगे। तो 10 सेकंड में अगर हमें ये अचीव करना है हमारा मोमेंटम, तो हम थोड़ा थोड़ा फोर्स लगाएंगे और 10 सेकंड में अचीव करेंगे। अगर एक मिनट में करना है तो और भी कम हमें फोर्स लगाना होगा, तब जाकर के हमारा एक मिनट में धीरे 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 करके ये हमारा 100 केजी मीटर पर सेकंड अचीव हो जाएगा। सिंपल सी बात है। यहां पर इसका उदाहरण आपको समझना है तो बहुत ही अच्छा उदाहरण क्या है, बहुत ही अच्छा यहां पर उदाहरण है कि आपके आसपास जो गाड़ियां आप देखते हैं, जो गाड़ियां आप देखते हैं वो गाड़ियों में क्या होता है, इंजन होता है। इंजन क्या करता है, फोर्स लगाता है। तो यहां पर आपने स्पोर्ट्स कार के बारे में नाम सुना होगा, या फिर आपके आसपास जो छोटी गाड़ियां होती हैं, नॉर्मल गाड़ियां होती हैं, इनको भी देखते हैं। तो स्पोर्ट्स कार और आपकी जो घर के प-, आसपास जो वैगनआर कार है, अल्टो कार है या स्विफ्ट कार है, इनके बीच में क्या अंतर है? इनके बीच में अंतर है कि दोनों गाड़ियों में जो इंजन लगा हुआ है वो अलग-अलग है। जो स्पोर्ट्स कार होता है उसमें इंजन बहुत ही पावरफुल होता है। बहुत ही पावरफुल इंजन क्यों होता है? क्योंकि उस कार को 100 किलोमीटर प्रति घंटा, 200 किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड कुछ सेकंड में अचीव करना होता है, इसलिए वो कार क्या करता है, बड़ा इंजन रखता है और ज्यादा फोर्स लगाता है। वहीं आपके घर के आसपास जो कार है उसमें छोटा सा इंजन होता है और वो इंजन उतना फोर्स नहीं लगा सकता, इसलिए आपके घर के आसपास जो नॉर्मल कार होते हैं, ये कार जो होते हैं, ये अगर 100 किलोमीटर प्रति घंटा, 200 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड को अचीव करना चाहते हैं तो इनको काफी ज्यादा समय लगता है। क्यों? क्योंकि ये गाड़ियां ज्यादा फोर्स नहीं लगा सकती, स्पोर्ट्स कार बहुत फोर्स लगा सकते हैं। समझ गए? और यहां पर टाइम वाला उदाहरण देखो, ये कार है, एक कार है, कार चल रही है, कार का स्पीड इंक्रीज कर रहा है। अब ये कार का स्पीड कितना था भाई? शुरुआत में जीरो था, जीरो से ये कार यहां 180 तक पहुंच गया भाई। तो 180 पर पहुंचने पर इसका कुछ मोमेंटम होगा। अब यहां पर कैलकुलेट नहीं करने, सिंपली समझिए कुछ होगा भाई, अ, 10,000 हो सकता है, 20,000। इस कार का मास भी है सौ, दो सौ, सॉरी हजार किलो का मास है, 2000 किलो का मास है, ठीक है। तो यहां पर ये जो जीरो से वेलोसिटी चेंज हुआ 180 किलोमीटर पर आवर का, तो ये क्या अचानक से हो गया कि हमने छुआ और एकदम 180 के स्पीड पर पहुंच गई ये गाड़ी? नहीं, इसको पहुंचने में देखिए कितना समय लगा, धीरे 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 इंक्रीज कर रहा है। और ये स्पीडोमीटर एक स्पोर्ट्स कार का है, समझ गए, काफी पावरफुल कार का। तो यहां पर यह ऐसे धीरे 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 इंक्रीज कर रहा है और लगातार इंजन ताकत लगा रहा है। मतलब मान लीजिए कि करीब यहां पर 10 सेकेंड या 15 सेकेंड तक ये गाड़ी जो है ये क्या करता है, ताकत अप्लाई करता है, फोर्स अप्लाई करता है, और यहां पर क्या होता है, हमारा ये मोमेंटम चेंज होता है। देखिए यहां पर आपको ये चीज दिख भी रहा होगा।
यहां पर जरा देखिए कि यहां पर यह कार क्या कर रहा है, 15 सेकेंड तक फोर्स अप्लाई कर रहा है और 15 सेकेंड में यह जाकर के 180 का स्पीड अचीव कर रहा है। मतलब कि ये स्पोर्ट्स कार है, इसमें फोर्स भी बहुत ज्यादा है, तब भी इस कार को 180 का स्पीड अचीव करने में कितना टाइम लगता है, यहां पर 15 सेकेंड लगता है। मतलब इंजन 15 सेकेंड तक फोर्स अप्लाई करता है, तब जाकर के ये कार जो है ये इतना मोमेंटम अचीव करता है। मतलब कि 180 किलोमीटर पर आवर को हम लोगों को क्या करना होगा, पहले मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा, फिर इसके मास से हम लोग क्या करेंगे, यहां पर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तब हमें मिलेगा। तो उतना समझने के लिए उतना जरूरी नहीं है, सिंपली समझिए कि 180 पर इसका मोमेंटम कितना होगा, बहुत होगा, 1 लाख 2 लाख के जीएमएस होगा, ठीक है। जीरो पर कितना मोमेंटम था, जीरो था, तो जीरो से 1 लाख के जीएमएस अचीव करने में क्या इसको 1 सेकंड लगा? नहीं, 15 सेकंड लगा। और 15 सेकंड तक फोर्स अप्लाई किया गया तब जाकर के यहां पर इतना इसने मोमेंटम अचीव किया। तो ये चीज जो है, ये भी चीज आप थोड़ा क्लियर हो गए होंगे कि भाई फोर्स भी हमारा इंपॉर्टेंट होता है मोमेंटम चेंज करने के लिए, और साथ में टाइम पीरियड भी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि टाइम रेट पर डिपेंड करता है कि कितना हमारा मोमेंटम चेंज होगा, ठीक है। तो यहां पर हम लोग का अब आ जाता है second law of motion. Second law of motion क्या कहता है? कहता है कि the second law of motion states that the rate of change of momentum of an object is proportional to the applied unbalanced force in the direction of force. मतलब क्या, जो rate of change of momentum है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, कि भाई हम कितना अनबैलेंस्ड फोर्स लगा रहे हैं फोर्स के, proportional to applied unbalanced force in the direction of force. Force के डायरेक्शन में हम लोग जो फोर्स लगा रहे हैं। मतलब यहां पर देखिए मोमेंटम में जो हमारा चेंज है उसको हम लोग कैसे डिनोट करेंगे, मोमेंटम में चेंज करेंगे हम लोग P2 minus P1 से। यहां पर आपको एक्सप्लेनेशन अभी हम देखेंगे। अब P2 minus P1 हमारा क्या हो गया, चेंज इन मोमेंटम। अब ये P2 minus P1 क्यों लिखा हमने, लिखा इसलिए क्योंकि P1 हम लोग क्या मान रहे हैं, इनिशियल मोमेंटम। इनिशियल मोमेंटम मतलब क्या, मान लो को, कोई कार था, कार जीरो की स्पीड पर चल रहा था, तो उसका P1 हो गया हमारा जीरो की स्पीड पर, मतलब कि P1 हमारा हो गया जीरो, क्योंकि वेलोसिटी जीरो है इस वजह से। इसी प्रकार से P2 हमारा क्या हो गया, फाइनल, फाइनल मोमेंटम। फाइनल मतलब क्या, मतलब यहां पर जो ऑब्जेक्ट है, मान लो कि हम लोग 20 के स्पीड पर ले जा रहे थे, 20 मीटर पर सेकेंड, तो 20 इंटू मान लो कि 100 किलो का कार है तो 2000 हो गया, ठीक है, ये हमारा फाइनल मोमेंटम हो गया। तो इनिशियल मोमेंटम से फाइनल मोमेंटम लाने के लिए यहां पर हमारा ये क्या हो गया, चेंज इन मोमेंटम। मतलब P2 minus P1 करेंगे तो क्या हो गया, हमारा चेंज कितना हुआ, जीरो से 100 की स्पीड पर लाने में, 20 की स्पीड पर लाने में हम लोगों को जो चेंज हुआ, ये हमारा चेंज इन मोमेंटम हुआ। और ये चेंज इन मोमेंटम हर सेकेंड कितना हो रहा है, ये हमारा क्या होगा, rate of change of momentum. मतलब यहां पर डिवाइडेड बाय अगर टी कर दें तो ये क्या हो गया, rate of change in change of momentum. मतलब कि कार जीरो की स्पीड पर था, उसको 20 का स्पीड अचीव करने में दो सेकंड लगे, तीन सेकंड लगे, चार सेकंड, कुछ टाइम लगा होगा, तब वो 20 का स्पीड अचीव किया होगा। तो हर सेकंड कितना चेंज हुआ, यानी कि rate of change of momentum हमारा प्रोपोर्शनल होता है किस चीज से, force अप्लाइड से। जो force हम लोग अप्लाई करेंगे वो प्रोपोर्शनल किससे है, rate of change of momentum. समझ गए? मतलब कि हम force अप्लाई कर रहे हैं किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर, वो किस चीज से हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, rate of change of momentum से। हर सेकेंड हमने force अप्लाई किया, चेंज हुआ, फिर force अप्लाई किया, फिर चेंज हुआ, तो rate of change of momentum से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है हमारा force. ठीक है, अब ये मैंने एक प्रकार से उल्टा लिख दिया, तो यहां पर आइए इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, थोड़ा सा इसका फॉर्मूला निकाल लेते हैं, साथ में force का फॉर्मूला निकाल लेते हैं। तो टॉपिक है हमारा mathematical formulation of second law of motion. Mathematical formula वगैरह हम लोग देख लेते हैं। कहता है कि एक ऑब्जेक्ट है जिसका मास m है, कितना मास है भाई, m है, वो स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रहा है, इनिशियल वेलोसिटी उसका u है। इनिशियल वेलोसिटी मतलब बेचारा सीधा सीधा अपना रास्ता में चल रहा था u के वेलोसिटी से, अब u कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब कहता है कि it is uniformly accelerated to velocity v। तो यहां पर क्या किया गया, यहां पर हम लोगों ने force अप्लाई किया और यहां पर इस ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी चेंज कर दिया हमने force अप्लाई करके, और वेलोसिटी अब हो चुका है v। U velocity से v velocity तक पहुंचने में ऑब्जेक्ट को जो टाइम लगा, t time लगा, मतलब कि t time तक force अप्लाई किया गया था और उस force के एप्लीकेशन की वजह से ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी u से चेंज होकर के v हो गया। यहां पर हम लोगों ने जो force अप्लाई किया वो एक प्रकार का कांस्टेंट force था। कांस्टेंट force मतलब क्या, हमने अगर force 10 न्यूटन का अप्लाई किया 10 सेकंड के लिए तो 10 सेकंड तक 10 न्यूटन ही अप्लाई हो रहा था, हमने ना तो force कम किया ना तो ज्यादा किया, 10 न्यूटन ही अप्लाई हो रहा था, ठीक है। Throughout the time t, the initial and final momentum of object will be P1 and P2. यहां पर इनिशियल मोमेंटम हमने कैलकुलेट किया, जब u velocity से हमारा ऑब्जेक्ट ट्रेवल कर रहा था तब वो हो गया mu हमारा इनिशियल मोमेंटम, और जब v velocity से हमारा ऑब्जेक्ट ट्रेवल करने लगा तो हो गया हमारा mv यानी कि P2 momentum, ठीक है। अब यहां पर चेंज इन मोमेंटम क्या हो जाएगा, चेंज इन मोमेंटम हो जाएगा P2 minus P1 यानी कि mv minus mu, और इसको हम लोग mv minus u से भी लिख सकते हैं।
अब यहां पर rate of change of momentum हमारा है m v minus u divided by t, मतलब कि पर यूनिट टाइम। रेट मतलब क्या, divided by time. Rate of change of momentum हो गया m v minus u divided by t. अब यहां पर rate of change of momentum हमारा किससे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, force से। तो भाई force इसके जगह हम लोग लिख सकते हैं force directly proportional to m v minus u divided by t. अब आप ये चीज अब तक पढ़े हैं या फिर नहीं पढ़े हैं, लेकिन ये चीज जान लो आगे भी काम आएगा कि यहां पर जब भी प्रोपोर्शनल का साइन होता है तो इस प्रोपोर्शनलिटी के साइन को हटाने के लिए हम लोग यहां पर एक कांस्टेंट रखते हैं। तो k हमारा क्या है, एक कांस्टेंट है। हमने k रख दिया और प्रोपोर्शनलिटी के साइन के जगह पर हमने इक्वल रख दिया, ठीक है, इक्वल रख दिया तो हमारा क्या बन गया, F is equal to K M V minus U divided by T. अब यहां पर एक चीज आपको पता होगा, change in momentum divided by time हमारा, sorry, change in velocity per unit time क्या होता है, हमारा एक्सेलरेशन होता है। V minus U divided by T, ये क्या हो गया, ये हमारा एक्सेलरेशन का फॉर्मूला है। तो यहां पर v minus u divided by t है, इसके जगह पर हम लोग एक्सेलरेशन a हम लोग रख सकते हैं। तो यहां पर हमें क्या फॉर्मूला मिला, F is equal to K M A हमारा क्या हो गया, फॉर्मूला हो गया। यहां पर यही चीज here a is equal to, uh, v minus u upon t is the acceleration, ठीक है। अब यहां पर आगे देखें तो कहता है which is the rate of change of velocity. Acceleration क्या होता है, rate of change of velocity. The quantity k is constant of proportionality. ये कांस्टेंट हम लोग रखते हैं जब भी हमें प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाना होता है। आगे और भी बहुत सारे इक्वेशन मिलेंगे, इलेवन ट्वेल्थ में तो बहुत मिलेंगे, जहां पर आपको के वैल्यू रखना होगा, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी रखना होगा, ठीक है। कहता कि the SI unit of mass and acceleration are kg and meter per second square respectively. The unit of force is so chosen that the value of constant k becomes 1. अब यहां पर यह समझिए कि हमें जो यहां पर फॉर्मूला मिला F is equal to K M A, ये परफेक्ट फॉर्मूला नहीं है, कंप्लीट फॉर्मूला नहीं है। हमें क्या करना है, अब K का वैल्यू निकालना है कि भाई जैसे आपने मैथ में, अ, पाई का वैल्यू पढ़ा होगा, पाई आर स्क्वायर। हम लोग क्या करते हैं, जब सर्कल का कैलकुलेशन करते हैं तो वहां पर हमेशा पाई को यूज करते हैं, वो भी एक प्रकार का कांस्टेंट है, ठीक है। तो यहां पर भी हमें क्या करना है, इस k का वैल्यू कैलकुलेट करना है। लेकिन k का वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो यहां पर हम लोग क्या करते हैं, k का वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए हम लोग force को 1 ले लेते हैं, मतलब कि हम लोग 1 यूनिट force अप्लाई कर रहे हैं, 1 न्यूटन force अप्लाई कर रहे हैं। यहां पर ऑब्जेक्ट जो है उसका मास वन केजी हम लोग ले लेते हैं और ऑब्जेक्ट का जो एक्सेलरेशन है वो भी वन ले लेते हैं। और जब इन तीनों को हम लोग वन ले लेंगे और इन दोनों को उठा करके इस तरफ ले आएंगे तो हमें k का वैल्यू कितना मिल जाएगा, k का वैल्यू मिल जाएगा वन। मतलब यहां पर हम लोगों का जो अब फॉर्मूला बनेगा वो F equal to M A हो जाएगा। क्यों? क्योंकि K का वैल्यू हमें मिल गया, प्रोपोर्शनलिटी का कांस्टेंट हमारा वैल्यू कितना है वन, वन है तो मतलब क्या one into M A, M A, ठीक है। तो F equal to M A हमें यहां पर मिल गया। क्यों? क्योंकि हमें K का वैल्यू मिल गया वन, ठीक है। तो यहां पर ये हमारा फॉर्मूला हो गया और ये जो हमारा फॉर्मूला है इससे हम लोग force का कैलकुलेशन कर सकते हैं। और force का यहां पर यूनिट क्या होता है, केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूटन बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया force का फॉर्मूला और साथ में force का यूनिट, और इसका सिंबल होता है एन। और यहां पर सेकेंड लॉ of motion के बारे में क्या बात करता है, कहता है कि the second law of motion gives us a method to measure the force acting on an object as a product of its mass and acceleration. मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर कितना force लग रहा है ये हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं उस ऑब्जेक्ट के मास और एक्सेलरेशन का यूज करके सेकेंड लॉ of motion की मदद से। अब यहां पर कहता है कि the second law of motion is often seen in action in our everyday life. हम लोग अपने आसपास की दुनिया में सेकेंड लॉ of motion का एप्लीकेशन आसपास बहुत सारा जगह देखते हैं और बहुत जगहों पर होता है। जैसे उदाहरण के लिए यहां पर क्रिकेट बॉल की बात करता है कि क्रिकेट बॉल को जब हम लोग कैच करते हैं, आप लोग अपने आसपास जो छोटा मोटा खेल खेलते हैं उसकी बात नहीं हो रही है, जब सीरियस क्रिकेट खेला जाता है, ड्यूज बॉल से खेला जाता है, हार्ड बॉल से खेला जाता है, तो वहां पर जब क्रिकेट बॉल को कैच किया जाता है तो वहां पर जो प्लेयर होता है बॉल को कैच करने समय ऐसे हाथ को पीछे लाता है। क्यों पीछे लाता है? क्योंकि वो rate of change of momentum को कम रखना चाहता है, टाइम ज्यादा से ज्यादा अप्लाई करना चाहता है। समझ गए? तो यहां पर सिंपली क्या है, जो एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन इसको ये कम रखना चाहता है कोई भी प्लेयर, और उससे क्या होगा, उससे जो force लगेगा हमारे हाथों के ऊपर वो कम लगेगा। अगर हम लोग ऐसे रखें और ऐसे आकर के बॉल लगे तो बहुत जोर से चोट लगेगा, लेकिन ऐसे आए और ऐसे हम लोग उसको कैच कर लें तो यहां पर जो force अप्लाई हुआ, force वो 0.1 सेकंड के लिए नहीं हुआ बल्कि वो बहुत देर तक हुआ, इसलिए उसका जो इंपैक्ट क्रिएट होगा वो बहुत ही कम होगा। यहां पर यही चीज कहता है कि a fielder in the ground gradually pulls his hand backward with the moving ball. In doing so The fielder increases the time during which the high velocity of ball decreases to zero. मतलब कि एक्सेलरेशन के रेट को वो क्या कर रहा है, वेलोसिटी चेंज के रेट को वो क्या कर रहा है, एक प्रकार से कम कर रहा है कि भाई धीरे धीरे वेलोसिटी कम हो। अगर बॉल 100 की स्पीड से आ रहा है तो 100 की स्पीड से जीरो का स्पीड होने में उसको ज्यादा समय लगे, समझ गए। नहीं तो अगर वो आज ऐसे हाथ रखेगा और ऐसे आकर के बॉल लगेगा तो 100 की स्पीड पर आता हुआ बॉल अचानक से जीरो पर आएगा और उसकी वजह से हाथों पर बहुत ज्यादा फोर्स अप्लाई होगा, हाथों पर बहुत ज्यादा एक प्रकार से इंपैक्ट क्रिएट होगा। कहता है कि thus the acceleration of ball decreased, therefore the impact of catching the fast ball is also reduced. ठीक है, यहां पर यही चीज आगे कहता है कि if the ball is stop suddenly then its high velocity decreases to zero in a very short interval of time, thus the rate of change of momentum of the ball will be large. Rate of change of momentum क्या होगा, बहुत बड़ा होगा। और अगर वो अचानक से ऐसे बॉल आए और ऐसे सीधे गिर जाए, हम लोग ऐसे पीछे ना खींचे तो, तो इसकी वजह से क्या होगा, इससे बहुत ज्यादा फोर्स अप्लाई होगा हाथों के ऊपर और उससे बहुत ज्यादा चोट भी लग सकता है। अब यहां पर इस तरीके से देखें तो हमारे आसपास जो एथलीट लोग खेलते हैं, जैसे हाई जंप करते हैं या फिर किसी भी प्रकार से कहीं से जंप वगैरह होता है, तो वहां पर हमेशा कुशन रखा जाता है या फिर सैंड रखा जाता है। वो क्यों रखा जाता है? वो इसलिए रखा जाता है ताकि जब वो प्लेयर वहां पर कुशन पर गिरे तो कुशन इस प्रकार से नीचे आएगा, नीचे आएगा तो उससे क्या होगा, जो फोर्स अप्लाई किया जा रहा है ऑब्जेक्ट के द्वारा, जब वो प्लेयर गिर रहा है तब वहां पर जो टाइम पीरियड है फोर्स एप्लीकेशन का उसको बढ़ाया जा रहा है ताकि उसका वेलोसिटी चेंज जो है उसको जीरो आने में ज्यादा से ज्यादा समय लगे। समझ गए? तो यहां पर जो चेंज ऑफ मोमेंटम होगा उसका टाइम बढ़ जाएगा, rate of change of momentum हमारा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, उसको चोट नहीं लगेगा। लेकिन अगर हार्ड सरफेस पर आप ऐसे गिरते हैं तो आपको ज्यादा चोट लगता है। क्यों? क्योंकि आप अचानक 10 की स्पीड से अचानक गिरते हैं और आपका वेलोसिटी कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। वेलोसिटी जीरो हो जाता है, उससे क्यों चोट लगता है? क्योंकि जो rate of change of momentum होता है वो बहुत ही हाई होता है। अचानक से मोमेंटम आपका 1000 था और अचानक से जीरो हो गया, एक सेकेंड में पूरा मोमेंटम आपका चेंज हो गया, उससे क्या होता है, फोर्स बहुत ज्यादा लगता है, उससे चोट बहुत ज्यादा लगता है। अब इसी चीज को अगर आप और उदाहरण से समझना चाहते हैं तो आपके आसपास जो यहां पर आप लोग गाड़ियां देखते हैं, जैसे यहां देखो, इस प्रकार से जब एक्सीडेंट होता है, कोलिजन होता है, तो यहां पर हमें बहुत ज्यादा चोट लगता है। क्यों चोट लगता है? क्योंकि यहां पर ये मान लो ये कार है, इस कार का मोमेंटम, ये कार 100 की स्पीड से रफ्तार पर चल रहा था, इसका मोमेंटम था बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा मोमेंटम था, हाई स्पीड पर एकदम चल रहा था और अचानक जाकर के टकरा गया। ये तो मान लो स्कूटर है, यहां पर मान लो कि एक दीवार है, इस दीवार से अचानक टकरा गया। अब दीवार से अचानक टकराया तो यहां पर इसका मोमेंटम बहुत ही ज्यादा था, मान लो कि डेढ़ लाख मोमेंटम था, केजीएमएस डेढ़ लाख केजीएमएस मोमेंटम था, और वो अचानक दीवार से टकराया, मोमेंटम हो गया जीरो एक सेकंड में। सोचो एक सेकंड में rate of change of momentum कितना हाई है, तो कितना ज्यादा यहां पर force लगा, और इतना ज्यादा force लगने के कारण ही तुम देख क्या देखते हो, जो गाड़ियां होती हैं जब उनका एक्सीडेंट होता है तो गाड़ियों की हालत खराब हो जाती है, गाड़ियां मतलब एकदम चलाने लायक नहीं रहती हैं, उसके अंदर जो लोग बैठे हुए रहते हैं उनका भी शरीर जो है उसमें भी rate of change of momentum बहुत हाई होता है और उनके शरीर में भी कई प्रकार के चोट लगते हैं, सीरियस डैमेज हो जाता है, क्योंकि यहां पर rate of change of momentum बहुत ही हाई होता है। लेकिन इसके कंपैरिजन में तुम देखते हो कि मान लो कोई गाड़ी है, वो गाड़ी अगर 100 की रफ्तार पर चल रही है और वो गाड़ी क्या करे, ब्रेक अप्लाई करे, ब्रेक अप्लाई करे, ब्रेक अगर अप्लाई करेगा तो वो गाड़ी 100 की रफ्तार पर चलने के बाद भी कुछ समय बाद जीरो की स्पीड पर आ जाएगा और किसी को चोट भी नहीं लगेगा और गाड़ी को कोई परेशानी भी नहीं होगी। तो यहां पर यह चीज क्यों होता है? क्योंकि जब हम लोग ब्रेक अप्लाई करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, एक प्रकार से जो rate of change of momentum है उसको कम रखते हैं। मतलब कि गाड़ी था 100 की स्पीड पर, हमने थोड़ा सा ब्रेक अप्लाई किया, गाड़ी आ गया 90 के स्पीड पर, फिर ब्रेक अप्लाई किया 80, फिर 60, फिर 40, फिर 30, फिर 20, फिर 10, फिर यहां पर 0। तो यहां पर जो चेंज ऑफ मोमेंटम हुआ वो एक सेकंड में नहीं हुआ, बल्कि यहां पर काफी ज्यादा समय लगा। धीरे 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 मोमेंटम गाड़ी का कम हुआ और उसकी वजह से थोड़ा थोड़ा force लगा यहां पर चक्कों के ऊपर, टायर के ऊपर, और हमारा गाड़ी कुछ समय के बाद जीरो की स्पीड पर आ गया, किसी को कोई चोट नहीं लगा, कोई डैमेज नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहां पर rate of change of momentum बहुत ही कम था, जिसकी वजह से जो force अप्लाई हुआ गाड़ी के द्वारा वो बहुत ही कम था और वो सारे force को यहां पर चक्कों ने ही झेल लिया, संभाल लिया। समझ गए? और वहीं ये गाड़ी क्या करता, ब्रेक नहीं लगाता और जा करके दीवार में ठोक देता या किसी गाड़ी में ठोक देता, तो यहां पर rate of change of momentum क्या होता, हाई होता। एक सेकंड में हंड्रेड से जीरो हो जाता और उसकी वजह से जो फोर्स अप्लाई होता बहुत ही ज्यादा होता और चोट बहुत ज्यादा लगता। समझ गए? तो मतलब यहां पर यह है कि जितने ज्यादा समय तक हम लोग फोर्स लगाएंगे, ऑब्जेक्ट का जो मोमेंटम है उतना ज्यादा गेन होगा, ये तो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। और यहां पर जितना ज्यादा हम समय लेंगे उतना हमारा rate of change of momentum कम होगा और उसकी वजह से जो फोर्स जनरेट होगा वो भी उतना ही कम होगा। तो ये चीज अब मुझे लगता है कि आप आसानी से समझ गए होंगे। तो अब हम यहां पर आगे बढ़ते हैं, तो ये चीज यहां पर हम लोग समझ जाते हैं। अब इसका एक और उदाहरण दिया है कि भाई तुमने देखा होगा कि जो कराटे प्लेयर होते हैं, कराटे खेलने का काम करते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो स्लैब को तोड़ते हैं, बर्फ के स्लैब को या फिर कार्डबोर्ड को तोड़ते हैं और भी चीजों को तोड़ते हैं। तो वो अपने हाथ से, इस हाथ से एक बहुत ही मोटे स्लैब को कैसे तोड़ने पाते हैं, तो वहां पर यही चीज एप्लीकेशन वो करते हैं। वो क्या करते हैं, उस स्लैब को बहुत स्पीड में हिट करते हैं। स्पीड में हिट करने से क्या होगा, यहां पर जो फोर्स अप्लाई किया जाएगा वो ज्यादा होगा, क्योंकि वहां पर rate of change of momentum क्या होगा, बहुत ही ज्यादा होगा और उसकी वजह से फोर्स ज्यादा अप्लाई होता है, जिससे कि वो स्लैब टूट जाता है। ये चीज तो उदाहरण तुम समझ ही गए हो। आगे यहां पर अगर हम लोग देखें, ओ सॉरी ये पेज यहां आ गया। आगे अगर हम लोग देखते हैं तो आगे यहां पर क्या कह रहा है, आगे यहां पर कहता है कि the first law of motion can be mathematically stated from the mathematical expression of second law of motion. कहता है कि देखो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन हमने पढ़ा, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन को हम लोग मैथमेटिकली या तो एक्सप्रेस कर सकते हैं या फिर प्रूफ कर सकते हैं सेकेंड लॉ ऑफ मोशन से, ठीक है। सेकेंड लॉ ऑफ मोशन में हमें क्या मिला, F equal to M A मिल गया। अब इस F equal to M A को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, F M V minus U upon T, ये हम लोग लिख सकते हैं, ये हमने देखा था। और इसमें अगर T को हम लोग इधर लेते आए तो हमारा ये फॉर्मूला मिलेगा, क्या मिलेगा भाई, F T equal to M V minus M U, F T equal to M V minus M U. अब ये क्या है भाई, तो ये हमारा एक प्रकार से फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन को एक्सप्लेन करता है। कैसे यहां पर करता है, देखो, this means that the object will continue moving with uniform velocity u throughout time t. If the u is zero then v will also be zero. अब यहां पर कहता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर अगर हम लोग एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं t टाइम के लिए, तभी हमारा क्या होगा, चेंज इन मोमेंटम होगा। मतलब ऑब्जेक्ट का जो एक तरीके से मोशन है उसमें चेंज होगा। अगर कोई ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर अगर हम लोग फोर्स जीरो कर दें, Force अगर जीरो लगा रहे हैं, टी टाइम जितनी देर motion हो रहा है ऑब्जेक्ट का उतनी देर की बात कर रहा है। अगर हम लोग force, एक्सटर्नल force जीरो लगा रहे हैं तो हमारा चेंज इन वेलोसिटी या फिर चेंज इन motion हमारा क्या होगा, जीरो होगा। अगर हम लोग force जीरो कर दें तो यह भी हमारा जीरो होगा। और अगर दूसरी तरफ से देखें, अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो यहां ऑब्जेक्ट है वो you velocity से चल रहा था, ऑब्जेक्ट you velocity से चल रहा था, टेन, टेन मान लो कि टेन मीटर पर सेकेंड से चल रहा था, और वो ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म motion में चल रहा है, लगातार यूनिफॉर्म motion में उसका वेलोसिटी चेंज नहीं हो रहा है, तो फाइनल वेलोसिटी भी क्या हो गया हमारा, टेन हो गया। तो यहां पर मास तो ऑब्जेक्ट का सेम रहता है, तो मान लो कि 10 केजी का ऑब्जेक्ट है वो 10 की स्पीड से चल रहा था और शुरुआत में भी 10 की स्पीड से चल रहा था, इसका वैल्यू कितना आया, जीरो। मतलब यहां पर यह है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर यूनिफॉर्म motion में है तो यूनिफॉर्म motion में उसका यहां पर जो मोमेंटम होगा वो चेंज नहीं होगा, चेंज नहीं होगा मतलब क्या, उसके ऊपर एक्सटर्नल force नहीं लग रहा है। इसको उल्टा अगर देखो तो अगर हम लोग एक्सटर्नल force नहीं लगा रहे हैं उसके motion के टाइम पीरियड के दौरान जितनी देर तक वो ऑब्जेक्ट motion कर रहा है, तो उसका चेंज इन मोमेंटम क्या होगा, जीरो होगा। एफ जीरो तो इक्वल टू ये क्या हो गया, इसका वैल्यू अगर हम लोग निकालना चाहते हैं एफ से तो ये भी जीरो हो गया। समझ रहे हैं बात को? मतलब यहां पर सीधा सीधा बात यह है कि अगर हम लोग एक्सटर्नल force लगाएंगे तभी यहां पर हमारा चेंज इन मोमेंटम होगा, ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी चेंज करेगा। अगर हम लोग एक्सटर्नल force नहीं लगाएंगे, एक्सटर्नल force जीरो हो जाता है, तो फिर यहां पर हमारा चेंज इन मोमेंटम भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। दोनों तरफ से इस इक्वेशन को हम लोग देख सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। इसी प्रकार से कोई ऑब्जेक्ट अगर यूनिफॉर्म motion में चल रहा है तो उस पर एक्सटर्नल force क्या लग रहा है, जीरो लग रहा है। समझ गए? जैसे एग्जाम्पल के लिए रेस्ट में ऑब्जेक्ट क्या है, रेस्ट में है, रेस्ट में था जीरो मोमेंटम, फिर भी फाइनल मोमेंटम क्या हो गया, जीरो, क्योंकि फाइनल वेलोसिटी भी जीरो है, तो यहां पर force कितना लगा, जीरो लगा। समझ रहे हैं बात को? तो सिंपल सी बात है, यहां पर यहां पर यही चीज कहता है कि this means that the object will continue moving with uniform velocity u throughout time t. If u is zero then v will also be zero, that is the object will remain at rest. अगर यूनिफॉर्म motion में है तो u v दोनों सेम होंगे, जीरो है तो जीरो रहेगा, टेन है तो टेन रहेगा। और यूनिफॉर्म motion में अगर है तो भाई हमारा जो force एप्लीकेशन होगा वो भी जीरो होगा। समझ गए? और अगर force एप्लीकेशन जीरो है तो वहां पर दो दूसरी तरफ हमारा चेंज कितना, चेंज का वैल्यू कितना होगा, जीरो होगा। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, ये चीज आप समझ गए होंगे। यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे सामने न्यूमेरिकल्स वगैरह हैं। न्यूमेरिकल्स इजी हैं, लेकिन न्यूमेरिकल्स को हम लोग अलग वीडियो में करेंगे, जहां पर हम लोग न्यूमेरिकल्स डिस्कस करेंगे, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा।
यहां पर हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे सामने क्या आ जाता है, थर्ड लॉ of motion आ जाता है। तो आइए थर्ड लॉ of motion को अब हम लोग देखते हैं। तो यहां पर कहता है कि the first two laws of motion tell us how an applied force changes the motion and provide us with method to determine the force. तो यहां पर हमने प-, शुरुआत के दो मोशन पढ़े, दो laws of motion पढ़े। वो जो दोनों laws of motion थे वो हमें बता रहे थे कि किस प्रकार से force जो है वो motion को चेंज करता है, और हमने वहां पर force कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला वगैरह भी निकाला था। तो ये सब चीज हम पढ़ चुके हैं। अब यहां पर कहता है कि the third law of motion states that when one object exert a force on another object, the second object instantaneously exert a force back on the first. मतलब यहां पर क्या है, मतलब यहां पर थर्ड लॉ of motion कहता है कि मान लो कोई ऑब्जेक्ट है वो किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर force लगा रहा है, तो तुरंत ही उसके साथ ही जैसे ही force लगाएगा पहला ऑब्जेक्ट सेकंड ऑब्जेक्ट के ऊपर, वो सेकंड ऑब्जेक्ट भी पहले ऑब्जेक्ट के ऊपर force लगा देगा साथ ही साथ तुरंत ही। समझ गए? और ये कहता है कि ये जो दोनों force होंगे ये हमेशा इक्वल होंगे मैग्नीट्यूड में और अपोजिट होंगे डायरेक्शन में। मतलब यहां पर क्या कहता है, मतलब यहां पर कहता है कि एक लड़का है वो क्या कर रहा है, एक बॉल को हिट कर रहा है, तो बॉल को हिट करने के दौरान ये लड़का जितना force इस बॉल के ऊपर लगा रहा है उतना ही force ये बॉल इस लड़के के ऊपर लगा रहा है, और ये जो दोनों force लग रहे हैं इनका डायरेक्शन अपोजिट है। मतलब लड़का इस डायरेक्शन में force लगा रहा है अगर, तो ये बॉल इस अपोजिट डायरेक्शन में force लगाएगा। ये है हमारा एक प्रकार से थर्ड लॉ of motion. अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है, कहता है कि this forces act on different object and never on the same object. ये जो यहां पर दो फोर्सेस की बात की कि दो फोर्सेस, मतलब जब भी ऑब्जेक्ट के किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर force लगता है तो वहां पर दो फोर्सेस लगते हैं और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं और दोनों अलग-अलग ऑब्जेक्ट के ऊपर लगते हैं, अलग-अलग ऑब्जेक्ट के ऊपर लगते हैं। इसका मतलब क्या, मतलब यहां पर यह है कि ये हमारा पहला ऑब्जेक्ट है जो कि है लड़का, इसने force लगाया किसके ऊपर, बॉल के ऊपर, ठीक है। और वहीं पर दूसरा हमारा कौन सा force लगा, ये बॉल ने लगाया इस लड़के के ऊपर force, तो यहां पर हमारा दूसरा force किसके ऊपर लगा, इस बॉय के ऊपर लगा। तो यहां पर ये दोनों force अलग-अलग ऑब्जेक्ट के ऊपर लगे, सेम ऑब्जेक्ट के ऊपर नहीं लगे। ये दोनों force अपोजिट डायरेक्शन में थे और दोनों force एक साथ लग रहे थे, और ये दोनों force क्या थे, इक्वल इन मैग्नीट्यूड, मतलब इनका पावर सेम था। यहां पर यही चीज कहता है कि in the game of football sometime we while looking at the football and trying to kick it with greater force collide with a player और of the opposite team, both feel hurt because each applies a force, a force to the other.
सिंपल बात है कि भाई तुम या तो फुटबॉल खेल रहे हो जैसे कि यहां पर बोलता है, या फिर तुम ऐसे चल रहे हो और तुम जाकर के किसी दोस्त से या किसी और से ऐसे टकरा जाते हो, तो टकराओगे तो क्या सिर्फ तुम्हें चोट लगेगा या सिर्फ तुम्हारे दोस्त को चोट लगेगा? जी नहीं, चोट दोनों को लगता है। क्यों दोनों को लगता है? क्योंकि दोनों का शरीर एक दूसरे के बॉडी के ऊपर force लगाता है। जैसे अगर मैं किसी दोस्त से टकराऊं ऐसे, तो यहां पर मेरा भी सर फूटेगा, उसका भी सर फूटेगा, मुझे भी दर्द होगा, उसको भी दर्द होगा। सोचोगे कि नहीं, अगर मैं दौड़ करके जाऊंगा और हिट कर दूंगा अपने शरीर से, अब जैसे मुक्का से यहां मार दोगे तो तुम्हारे यहां चोट लगेगा, उसके यहां लगेगा, यह अलग बात है। जैसे मान लो टकरा जाओ तुम अपने दोस्त से जाकर के, तो क्या सिर्फ उसको चोट लगेगा या फिर तुम्हें भी लगेगा? दोनों को लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि force जब भी अप्लाई होता है तो सिर्फ एक तरफ से अप्लाई नहीं होता है। जो दोनों दो ऑब्जेक्ट्स आपस में कोलाइड करते हैं या फिर इंटरैक्ट करते हैं, दोनों के ऊपर force अप्लाई होता है और दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे के ऊपर force अप्लाई करते हैं। समझ गए? अब यहां पर इन दोनों फोर्सेस को कहा जाता है एक्शन एंड रिएक्शन फोर्सेस। मतलब यहां पर क्या हुआ, दो force अप्लाई हुए, एक force हमारा एक्शन हो गया और दूसरा हमारा रिएक्शन हो गया। जैसे कि यहां पर अगर हम लोग देखें, यहां पर यह लड़का है और ये बॉल है, लड़के ने जो force अप्लाई किया इसको हमने क्या बोल दिया, इसको हमने एक्शन force बोल दिया, और यही बॉल ने जो force अप्लाई किया इसको हमने रिएक्शन force बोल दिया। अब ये कोई तय नहीं है कि एक्शन force कौन सा होगा, रिएक्शन force कौन सा होगा, ऐसी बात नहीं है। ये आप अपने हिसाब से तय कर सकते हैं, अपने हिसाब से लिख सकते हैं। अब यहां पर इसको चेक करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट बोलता है कि आपको क्या करना है, दो स्प्रिंग बैलेंस लेने हैं, दोनों को आपस में कनेक्ट कर देना है और उसको यहां पर बी बैलेंस को हम लोग फिक्स्ड एंड पर अटैच कर देंगे रिजिड सपोर्ट से, जैसे कि दीवार से, और यहां पर force से हम लोग लगाकर इस ए स्प्रिंग को खींचेंगे। तो यहां पर जब हम इस प्रकार से इस स्प्रिंग को खींचेंगे तो यहां पर जो हमारा स्प्रिंग बैलेंस है, ए और बी स्प्रिंग बैलेंस है, दोनों में सेम वेट हमें दिखेगा, सेम force एप्लीकेशन दिखेगा। जितना कांटा यहां मूव करेगा उतना ही कांटा यहां पर भी मूव करेगा। समझ गए क्यों? क्योंकि यहां पर जो force अप्लाई हो रहा है, जो हम पुल कर रहे हैं, जो force इस डायरेक्शन में अप्लाई हो रहा है, उतना ही force, इक्वल force इस डायरेक्शन में भी अप्लाई हो रहा है। दोनों डायरेक्शन के force क्या हैं, इक्वल हैं, लेकिन आपस में क्या हैं, अपोजिट डायरेक्शन में ये दोनों force लगते हैं। समझ गए? तो यहां पर यही चीज हमारा force है। अब यहां पर बोलता है कि देखो दोनों force इक्वल हैं, दोनों force अपोजिट डायरेक्शन में हैं, दोनों में से किसी force को आप एक्शन force बोल सकते हो, किसी को रिएक्शन force बोल सकते हो, उसमें कोई बंदिश नहीं है, आप अपने हिसाब से तय कर सकते हो। समझ गए? अब यहां पर यह चीज एक्शन एंड रिएक्शन force हमेशा दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट के ऊपर लगते हैं, साथ में लगते हैं, दोनों का मैग्नीट्यूड इक्वल होता है, ये सब चीजें आप समझ गए हैं, ठीक है।
अब यहां पर और भी उदाहरण है एक्शन और रिएक्शन फोर्स के, कि देखता है, कहता है कि आप जो हैं रेस्ट के कंडीशन में खड़े हैं, जैसे मैं यहां पर खड़ा हूं, मैं यहां पर खड़ा हूं और मुझे अब चलना है, तो मैं क्या करूंगा, कदम आगे बढ़ाऊंगा। तो कदम आगे बढ़ाया तो यहां पर मैंने क्या किया, आगे की ओर motion किया। अब motion किया तो यहां पर आपको क्या करना होगा, एक्सेलरेट करना होगा, मतलब कि एक प्रकार से आपको क्या करना होगा, वेलोसिटी अपना चेंज करना होगा, जीरो से कुछ वेलोसिटी अचीव करना होगा। उसके लिए आपको क्या करना होगा, force अप्लाई करना पड़ेगा। तो आप कहां force अप्लाई कर रहे हैं, आप अपने पैरों की मदद से जमीन के ऊपर force अप्लाई कर रहे हैं, जिससे कि आप आगे की ओर motion कर रहे हैं। अब मैं यहां पर क्या कर रहा हूं, अपने पैरों से इस जमीन के ऊपर force अप्लाई कर रहा हूं, तब मैं आगे की ओर motion कर रहा हूं। तो मैं force किस डायरेक्शन में अप्लाई कर रहा हूं, क्या मैं नीचे की ओर force अप्लाई कर रहा हूं? जी नहीं। अगर मुझे इस डायरेक्शन में motion करना है तो मैं अपने पैरों से जमीन को पीछे की ओर ढकेल रहा हूं, तब मैं आगे की ओर motion कर रहा हूं। समझ गए? तो यहां पर यही होता है कि मैं जब ऐसे force अप्लाई करता हूं जमीन पर आगे जाने के लिए, तो उसी समय में जो जमीन है वो मेरे पैरों के ऊपर force अप्लाई करता है, उतना ही force अप्लाई करता है, इक्वल अमाउंट में करता है, अपोजिट डायरेक्शन में करता है। मैं इधर force अप्लाई किया, जमीन ने इस डायरेक्शन में force अप्लाई कर दिया। तो इस प्रकार से यहां पर क्या होता है, यहां पर हम आगे बढ़ते हैं। कहता है कि यहां पर कौन सा force लग रहा है, क्या वो मस्कुलर force है जो कि हम रोड पर लगाते हैं, उसका डायरेक्शन क्या है। तो यहां पर सिंपली बात यह है कि हम लोग क्या करते हैं, रोड को पीछे की ओर ढकेलते हैं। मैं यहां पर चल रहा हूं तो मैं आगे कैसे जाने पा रहा हूं, क्योंकि मैं जमीन को पीछे की ओर ढकेल रहा हूं, उस डायरेक्शन में ढकेल रहा हूं, तब मैं इस डायरेक्शन में जाने पा रहा हूं। और जितना अमाउंट से मैं इस जमीन के ऊपर force लगा रहा हूं, उतना ही अमाउंट से जो ये रोड है या फिर जो जमीन है वो force लगा रहा है, जिससे कि हम आगे की ओर जाने पा रहे हैं। आगे कहता है कि it is important to note that even though the action and reaction forces are equal in magnitude, these forces may not produce acceleration of equal magnitude. अब यह भी इंपॉर्टेंट है। हमने क्या समझा कि जब कोई भी ऑब्जेक्ट किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर force लगाता है तो दूसरा ऑब्जेक्ट भी पहले ऑब्जेक्ट के ऊपर force लगाता है। ये force क्या होता है, इक्वल इन मैग्नीट्यूड होता है, अपोजिट इन डायरेक्शन होता है, ठीक है। लेकिन जब ऐसा हम लोग काम करेंगे तो ऐसा करने के दौरान जो दो ऑब्जेक्ट हैं उनके बीच में जो एक्सेलरेशन क्रिएट होगा, ये एक्सेलरेशन इक्वल नहीं होगा, ये दोनों अलग-अलग होंगे। जैसे उदाहरण के लिए यहां पर अगर हम लोग बात करें मैं इस पृथ्वी पर हूं और पृथ्वी पर मैंने क्या किया, force अप्लाई किया और force अप्लाई करके मैं आगे चला गया। अब force अप्लाई करके मैं आगे चला गया तो भाई देखो मेरे शरीर में एक्सेलरेशन क्रिएट हो गया, मैं ऐसे आगे चला गया मतलब क्या, एक्सेलरेशन हो गया। लेकिन मैंने अपने इस पृथ्वी के ऊपर भी तो force लगाया ना, तो क्या ये पृथ्वी भी पीछे की ओर चली गई? नहीं, पृथ्वी जहां थी वहीं है, उसमें एक्सेलरेशन मैग्नीट्यूड के हिसाब से एकदम नेग्लिजिबल, एकदम कहो तो जीरो कहो कि एकदम हिलबे नहीं किया, समझ गए? तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो हमारा अर्थ है उसका मास बहुत ही ज्यादा है, समझ गए? यहां पर इसी हिसाब से अगर तुम देखो, तुम अगर कोई क्रिकेट बैट लेते हो और क्रिकेट बैट से बॉल को हिट करते हो तो दोनों बैट और बॉल टकराए, बैट ने बॉल के ऊपर force लगाया, बॉल ने बैट के ऊपर force लगाया, दोनों force इक्वल लगा रहे हैं। लेकिन यहां पर जो बॉल है उसका एक्सेलरेशन बहुत तेज होता है, उसमें वेलोसिटी चेंज बहुत हाई होता है, और वहीं बैट तुम्हारे हाथ में ही रह जाता है और बैट कहीं नहीं जाता है। क्यों? क्यों ऐसा होता है? क्योंकि यहां पर दोनों के मास में डिफरेंस है। जो बैट है उसका मास बहुत ही ज्यादा है, उसमें जो एक्सेलरेशन जनरेट होगा वो बहुत ही थोड़ा सा होगा, और वहीं जो बॉल है उसमें जो एक्सेलरेशन क्रिएट होगा वो बहुत ही ज्यादा होगा। इसका और भी उदाहरण है। उदाहरण जैसे कि तुम्हारे आसपास जो बंदूक तुम देखते हो, बंदूक में यहां पर जब बंदूक से हम लोग गोली चलाते हैं तो जब भी बंदूक से गोली चलती है तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहां पर एक प्रकार का force जनरेट करते हैं और उस force के कारण गोली जो है, बुलेट जो है, वो आगे की ओर डायरेक्शन में जाता है। और वहीं हमारा जो ये हमारा बंदूक है इसके ऊपर भी गोली क्या करता है, force लगाता है। किस डायरेक्शन में? इस डायरेक्शन में। लेकिन हमारा जो बंदूक है वो हमारे हाथों में ही रह जाता है और गोली बहुत दूर, कई सौ मीटर दूर चली जाती है, समझ गए? तो यहां पर अगर आप देखें, कभी आपने गोली चलते हुए देखा होगा, कोई वीडियो देखा होगा, तो जब भी गोली चलती है तो जो गोली चलाने वाला होता है, जो फायर करने वाला होता है, वो ऐसे ऐसे करता है, ऐसे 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 हिलता है। आपने अगर पबजी वगैरह खेला होगा तो उसमें रिकॉइल के बारे में आपने सुना होगा। तो ये रिकॉइल क्या होता है? यही चीज होता है। यहां पर जब भी गोली चलती है तो यहां पर जितना force इस बुलेट के ऊपर लगा उतना ही force इस गन के ऊपर भी लगता है, और गोली चलाने वाला पीछे की ओर ऐसे उड़ता है, ऐसे की ओर धक्का होता है उसको। और वो क्यों होता है? क्योंकि यहां पर एक्शन force लगा गोली के ऊपर, वो आगे की ओर चला गया, रिएक्शन force लगा इस बंदूक के ऊपर जिसको कि यहां पर, यहां पर उस आदमी ने पकड़ा हुआ था। यहां पर जो बुलेट है, गोली है, उसमें एक्सेलरेशन बहुत ही हाई हुआ, वो कई सौ मीटर पर सेकंड की स्पीड से चलने लगा बुलेट, लेकिन जो बंदूक है वो गोली चलाने वाले के हाथों में ही रह गया। क्यों? क्योंकि बंदूक का मास बहुत ज्यादा है और ज्यादा मास होने के कारण इसमें ज्यादा एक्सेलरेशन क्रिएट नहीं हुआ, इस वजह से। मतलब यहां पर कहता है कि दो ऑब्जेक्ट आपस में जब इंटरेक्ट करते हैं, एक दूसरे के ऊपर force लगाते हैं, तो दोनों के बीच में जो force लगेगा वो तो इक्वल होगा, एक दूसरे पर वो force लगाएंगे, अपोजिट डायरेक्शन में लगाएंगे, लेकिन इसकी वजह से जो यहां पर एक्सेलरेशन जनरेट होगा अलग-अलग ऑब्जेक्ट के ऊपर अलग-अलग होगा। क्योंकि गोली का मास बहुत ही कम है इसलिए उसमें बहुत ही हाई एक्सेलरेशन जनरेट होता है, लेकिन वही बंदूक जो है उसमें मास बहुत ज्यादा है, वजन बहुत ज्यादा है, इसलिए उसमें एक्सेलरेशन बहुत ही मिनिमम जनरेट होता है, नेग्लिजिबल जनरेट होता है। समझ गए? तो यहां पर यही चीज कहता है कि this is because each force acts on different object that may have different mass. ठीक है, वही बात है कि भाई देखो force हमने अप्लाई किया, जैसे कि यहां पर मोमेंटम वाली बात है कि बुलेट है 10 ग्राम का है, उसमें अगर हम लोग 10 न्यूटन का force लगाएंगे तो इसमें बहुत ज्यादा वेलोसिटी इंक्रीज हो जाएगा। लेकिन ये बंदूक जो है वो 10 केजी का है, इसमें अगर हम लोग 10 न्यूटन का force लगाएंगे तो बहुत थोड़ा सा इसमें वेलोसिटी में इंक्रीज होगा। तो यही बात है कि एक्सेलरेशन जो है वो अलग-अलग होता है। तो यहां पर यही बुलेट वाला एग्जाम्पल है, ये चीज तो हम लोग यहां पर देख चुके हैं। इसके बाद यहां पर एग्जाम्पल है रोइंग बोट का। जब यहां पर देखो रोइंग बोट हम लोग देखते हैं, यहां पर जब हम लोग नाव पर कभी ट्रैवल किए हो, नाव पर गए हो, हम लोग तो गए हैं भाई नाव पर, जब यहां पर नाव से जब तुम उतरोगे ना, नाव से उतर के किनारे पर यहां पर जाओगे, तो जब तुम पैर रखोगे यहां पर आगे जाने के लिए तो यह बोट पीछे की ओर जाने लगेगा। क्यों जाने लगेगा भाई? क्योंकि हम अगर आगे जा रहे हैं तो हम लोग क्या कर रहे हैं, इस बोट को पीछे की ओर धक्का दे रहे हैं। जैसे हमने जमीन का उदाहरण दिया कि जब हम जमीन पर आगे की ओर चलते हैं तो हम क्या करते हैं, जमीन को पीछे की ओर धकेलते हैं। लेकिन हमारी पृथ्वी का मास बहुत ज्यादा है, इस वजह से हमारा जो पृथ्वी है उसमें एक्सेलरेशन जो जनरेट होता है वो बहुत नेग्लिजिबल होता है, मतलब बहुत क्या एकदम नेग्लिजिबल ही होता है, समझ गए। लेकिन ये जो बोट है इसका मास बहुत ही कम है और इसके ऊपर हमारा शरीर जब force अप्लाई करता है इस डायरेक्शन में, तो यहां पर इसमें वेलोसिटी में चेंज आता है, एक्सेलरेशन में एक्सेलरेशन इसमें होता है, जिससे कि ये जो बोट है ये पीछे की ओर जाने लगता है और तुमको यार बैलेंस बनाने में दिक्कत होता है। कई बार लोग गिर भी जाते हैं यहां पर बोट से उतरने के दौरान। क्यों? क्योंकि बोट पीछे की ओर मूव करता है। क्यों? क्योंकि हम यहां पर आगे जाने के लिए बोट को पीछे की ओर धकेलते हैं और जितना force से हम धकेलते हैं उतना force से बोट भी हमें आगे की ओर धकेलता है। ठीक है, तो ये चीज यहां पर बात हो गई, ये चीज तो आप यहां पर समझ गए। इसके बाद आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि now place two children on one cart, on one cart and one on another cart, मतलब दो बच्चों को एक को एक कार्ट पर, एक को एक कार्ट पर रखो, जैसा कि यहां पर दिखाया जा रहा है। अब यहां पर क्या करना है, यहां पर करना है कि यहां पर हम लोग एक प्रकार से यहां पर ये जो ऑब्जेक्ट है इसको फेंकेंगे एक दूसरे के हाथों में, ये लड़का इसके हाथों में, इसके हाथों में। जब यहां पर ये एक्सचेंज होगा ना, तो जब ये फेंकेगा तो ये ये इस लड़के ने इस इस सामान के ऊपर force लगाया, इस थैले के ऊपर force लगाया, तो ये थैला इसके हाथों में चला जाएगा, लेकिन साथ ही साथ ये लड़का भी कुछ दूर पीछे चला जाएगा। इसी प्रकार से जब ये लड़की अपने हाथों में से इस थैले को इस लड़के को देगी तो थैला तो जाएगा उस तरफ, लेकिन ये लड़की भी इस तरफ जाएगी। क्यों? क्योंकि एक्शन और रिएक्शन force की बात हो रही है। जब किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर हम लोग force लगाते हैं तो वो ऑब्जेक्ट भी हमारे ऊपर force लगाता है, बराबर force लगाता है और साथ में अपोजिट डायरेक्शन में force लगता है। मतलब यहां पर बात क्या है, मतलब है कि कहीं भी अगर force लग रहा है तो सिर्फ एक force नहीं होता है, एक साथ दो force लग रहे होते हैं। एक को हम लोग रिएक्शन force बोलते हैं और दूसरे को हम लोग एक्शन force बोलते हैं। समझ गए? जब फुटबॉल को किक करते हैं तो भाई हम फुटबॉल पर force लगाते हैं और फुटबॉल हमारे ऊपर force लगाता है। जब दीवार को हिट, ऐसे हिट करते हैं तो हम दीवार के ऊपर force लगाते हैं और दीवार हमारे ऊपर force लगाता है। समझ गए? ये सारी चीजें आप लोग यहां पर समझ चुके हैं। तो यहां पर ये जो चैप्टर है हमारा, चैप्टर हमारा समाप्त होता है। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।